प्रथम लागू दो चरण को धनिये न छुड़ायो खिन। लांक तली लालेड़िया मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन। क्यों बरनो हक सूरत अब लो कहीं ना किन। क्यों बरनो हक सूरत अब लो कहीं न किन। ऐ झूठी देह क्यों रहे, ऐ झूठी देह क्यों रहे, सुनते वर्णन अब लो कहीं न किन। वर्णन आशिक कर ना सके, कोई पहुँचे ना आशिक बिन। वर्णन आशिक कर ना सके, कोई पहुँचे ना आशिक बिन। हक जाहिर क्यों हो वही, हक जाहिर क्यों हो वही, देखत ही उड़े तन अब लो कहीं न किन। क्यों बरनो हक सूरत अब लो कहीं न आसिक अरवा कहा वही, तिन मुख बिरहा नानक सत। आसिक अरवा कहा वही, तिन मुख बिरहा नानक सत। जब दिल बिरहा जानिया, जब दिल बिरहा जानिया, तब आह अंग चीर चलत। अब लो कही न किन। क्यों बरनो हक सूरत, अब लो कही न किन। मोहम्मद कहे मोमिनों पर करी हासी हुक्मे। मोहम्मद कहे मोमिनों पर करी हासी हुक्मे। ना तो अरवाहे इत क्यों रहे, ना तो अरवाहे इत क्यों रहे। बेशक होए हक से, अब लो कही न किन। क्यों बरनो हक सूरत, अब लो कही न किन। ए झूठी देह क्यों रहे, ए झूठी देह क्यों रहे।
सुनते हैं वर्णन, अब लो कहे न किन। क्यों बरनो हक सूरत, अब लो कहे न किन, अब लो कहे न किन, अब लो कहे न किन। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्राणधार सुंदर साथ जी, आप सभी के चरणों में सर्वप्रथम मेरा प्रणाम जी। आज मैं आप लोगों के समक्ष मानव तन के विषय में दो शब्द बताने की कोशिश करूंगा। श्री महामती जी वाणी में कहती है, लाख चौरासी भोगवी अंते आवे मनुष्य। अर्थात हमारा जीव चौरासी लाख योनियों में दुख को भोगता हुआ मानव योनि को प्राप्त करता है। इस मानव योनि का परम लक्ष्य है मुक्ति स्थान की प्राप्ति करना। यह मानव जीवन संसार रूपी भवसागर को तरने का एक प्रकार से जहाज है। महामती जी वाणी में कहती है, मानखे दे अखंड फल पाइए, सो क्यों पाई के वृथा गमाइए, ए तो अधखिन को अवसर सो गमावत माज निधर। अर्थात यह मानव जीवन अखंड फल की तरह है जो हमें बहुत दुर्लभ है। सर्वश्रेष्ठ यह मानव योनि सभी योनियों में सर्वश्रेष्ठ है। मात्र मानव शरीर पा लेने मात्र से हम मानव नहीं कहलाते। मानव योनि सभी योनियों में सर्वश्रेष्ठ है। जो व्यक्ति इस मानव योनि को पा करके विषयों की तृप्ति की इच्छा करता है, वह व्यक्ति इस संसार में पशु की तरह अपना जीवन व्यापन करता है। नीति का कथन है, येषां न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म ते मृत्यु लोके भूमिभारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। अर्थात जिस व्यक्ति के पास इस संसार में गुण, धर्म, तप, ज्ञान, दान नहीं है, वह व्यक्ति इस संसार में बिना सींग और बिना पूंछ का हिरण की तरह जीवन व्यापन कर रहा है। अर्थात इस पृथ्वी का बोझ बन के बैठा हुआ है। जिस प्रकार किसी व्यक्ति के पास धर्म न हो तो उसे धर्मात्मा नहीं कहा जा सकता। जिस प्रकार किसी सरोवर में जल न हो तो उसे जलाशय नहीं कहा जा सकता, उसी प्रकार किसी मनुष्य में मनुष्यता न हो तो उसे मनुष्य नहीं कहा जा सकता।
महामती जी कहती हैं, खिन एक लेऊ लटक भन जाए, जन्मत ही तेरो अंग झूठो, देखत ही मिट जाए। अर्थात यह मानव जीवन मात्र आधे क्षण का ही है, देखते ही देखते कब यह चला जाएगा इसका कोई भरोसा नहीं है। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। जिस प्रकार श्री देवचंद्र जी को अल्प आयु में ही परमात्मा को पाने की तीव्र इच्छा उत्पन्न हो गई थी तथा तपती दोपहरी में रेगिस्तान में अकेले चल पड़े, परमात्मा को सत्य को पाने के लिए जगह जगह भटके, अंत में हरिदास जी के पास पहुँचे, उनकी कुछ सालों तक सेवा की, उसके पश्चात चौदह वर्ष तक कांजी भट्ट से चर्चा सुना, उसके पश्चात ज्वर से पीड़ित होने के पश्चात उन्हें राज्य का दर्शन हुआ। उनके जीवन से हमें सीख लेकर के अपने जीवन में चरितार्थ करना चाहिए। महामती जी कहती हैं, तेरी गिनती बांधी श्वासों श्वास, तिनको भी नहीं विश्वास, कहते रहे बाकी तेरे श्वास, एक श्वास की भी नहीं आस। अर्थात यह मानव जीवन का मानव जीवन में जो श्वास हमें मिला है, इस श्वास का कोई भरोसा नहीं है। ये जो श्वास हमें मिल रहा है कब आएगा कब चला जाएगा इसका कोई पता नहीं है। ना जाने इन श्वास को आवन होए ना होए। अर्थात हम जो श्वास ले रहे हैं उसका दोबारा हम उस श्वास को ले पाएंगे या नहीं, इसका कोई भी भरोसा नहीं है। मात्र मनुष्य की सकल सूरत पा लेने से हम मनुष्य नहीं कहलाते। हमारे पास मनुष्य की सूरत तो है पर शीतलता का अभाव है। ऐसे तो चोर भी है जो बहुत ही निर्दयता से मनुष्य के धन को चुराता है। ऐसे कसाई भी है जो निष्पाप पशु पक्षियों के खून बहाकर प्रतिदिन प्रसन्न होता है। कबीर जी कहते हैं, रात गवाई सोए के दिवस गवाई खाए, हीरा जन्म अनमोल था कोड़ी बदले जाए। अर्थात यह मानव जीवन, मनुष्य अपने इस जीवन को आभूषण में, खाने पीने में ही बिता देता है और अपने सगे संबंधियों के साथ रिश्ते निभाने में बिता देता है और इस मानव जीवन को कोड़ी के भाव में गंवा देता है। इस मानव जीवन से हम परमात्मा को पा सकते हैं, उनकी सुमिरन कर सकते हैं। इसीलिए कबीर जी ने इस मानव योनि को हीरे का उपमा दी है। इस मानव योनि को पाकर यदि हम परमात्मा की उपासना करते हैं तो हमारे यह मानव जीवन जीना अवश्य सफल हो जाएगा। रामायण का कथन है, बड़े भाग मनुष्य तन पावा, संत दुर्लभ सदग्रंथि गावा। अर्थात यह मानव जीवन बहुत ही बड़े भाग्य से मिलता है। इस मानव योनि को पाने के लिए देवी देवता भी तरसते हैं। यजुर्वेद का कथन है मनुर्भव, अर्थात मनुष्य बनो। अब स्वाभाविक रूप से रूप से हमें यह प्रश्न उत्पन्न होता है कि क्या हम मनुष्य नहीं हैं? हाँ, सकल सूरत से तो हम मनुष्य हैं, पर गुण और धर्म की दृष्टि से देखा जाए तो संसार में अधिकांश लोग पशु की तरह अपना जीवन व्यापन कर रहे हैं। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। एक किसान था जिसका खेत दरिया किनारे था। हमेशा उसमें बाढ़ आ जाने के कारण उसकी फसल बर्बाद हो जाती थी तथा वह उदास होकर के रास्ते में बैठ गया। एक राहगीर उसे मिला। राहगीर उससे पूछता है कि आप क्यों इतना चिंतित बैठे हैं? तब वह किसान कहता है कि जब भी मैं फसल करता हूँ, दरिया से बाढ़ आने के कारण मेरी खेती फसल बर्बाद हो जाती है। तो राहगीर कहता है, इस बार नहीं होगी, लेकिन जब फसल पक जाए तब चिड़ियों से अवश्य बचा लेना। तो उसके राहगीर के कथनानुसार किसान खेती करता है और खेती अच्छी होती है। तत्पश्चात जब खेती पक जाती है, वह चिड़ियों को मारने के लिए जाता है तो उसके पैर से एक घड़ा टकराता है जिसमें हीरे पड़े होते हैं। वो उस हीरो को, उन हीरो को पत्थर समझ करके सब चिड़ियों को भगाने में लगा देता है। अंत में एक पत्थर बच जाता है, उसको ले जाके अपनी पत्नी को देता है तथा वह नित्य क्रिया आदि करने चला जाता है। उसकी पत्नी खाना बना रही होती है। उसकी पत्नी कहती है अपने बेटे से कि नमक खाने में थोड़ा कम है तो दुकानदार से जाके पत्थर की बदौलत नमक ले आओ। तब वह वह बालक जाके दुकानदार के पास कहता है कि मम्मी ने कहा है इस पत्थर की बदौलत थोड़ा सा नमक दे दीजिए। तो दुकानदार कहता है कि इस पत्थर की बदौलत तो मैं नमक क्या पूरा दुकान तुम्हारे घर भिजवा दूंगा। तो सारा दुकान का सारा सामान उसके घर भिजवा देता है। उसके पश्चात वह किसान आता है, अपनी पत्नी से पूछता है कि ये सारा सामान कौन लाया है? तो उसकी पत्नी कहती है, जो आप एक पत्थर देके गए थे उसी पत्थर की बदौलत है ये। तो वह इस इस किसान पश्चाताप पश्चाताप की अग्नि में जलता है कि मेरे पास तो पूरा घड़ा भरा था और जो मैंने इतना सारा घड़ा फे, फेंक दिया, अब मैं उसको वापस भी नहीं ला सकता। ऐसा सोच करके वह पश्चाताप करता है। हमारा जीवन भी ऐसा ही है। हमारा मानव जीवन घड़ा रूपी मानव जीवन है तथा इसमें हीरा रूपी श्वास है। इसको हम दिन प्रतिदिन गंवा रहे हैं, लेकिन हमें इसका कोई पश्चाताप अभी नहीं होगा, लेकिन बाद में जब हम अंतिम समय में होंगे तब हमें बहुत पश्चाताप होगा। नीति का कथन है, आहार निद्रा भयमैथुनम च सामान्यमेतत् पशुभिः नराणाम धर्मो हितेषाम अधिक विशेषो धर्मेण हीना पशुभिः समाना। अर्थात खाना पीना सोना संतान उत्पत्ति करना डरना, ये सभी क्रियाएं तो मनुष्य और पशुओं में समान पाई जाती हैं। मात्र धर्म ही एक ऐसी चीज़ है जो मनुष्य को पशुओं से दूर किया जाता है। जिस व्यक्ति के पास धर्म नहीं है वह पशु के समान है। दुर्योधन अपनी गलती को स्वयं स्वीकार करते हुए कहता है, जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्ति, जानामि अधर्मम न च मे निवृत्ति। अर्थात मैं धर्म को जानता हूँ लेकिन मेरा उसमें मन नहीं लगता। मैं अधर्म को भी जानता हूँ परंतु मेरा उससे मन नहीं हटता। आज सुंदर साथ में एक भ्रांति फैली हुई है कि श्री देवचंद्र जी को 40 वर्ष की उम्र में राज्य का साक्षात्कार हुआ एवं महाराज जी को भी 40 वर्ष की उम्र में साक्षात्कार हुआ। तो सुंदर साथ सोचते हैं कि जब हम 40 वर्ष के हो जाएंगे तब थोड़ी बहुत भक्ति कर लेंगे तो हमें भी राज्य का साक्षात्कार हो जाएगा। लेकिन सुंदर साथ जी ऐसा नहीं है। हम उनके इस साक्षात्कार तो साक्षात्कार को तो देख रहे हैं, लेकिन उसके पीछे उन्होंने कितनी कसनी की, कितनी मेहनत की, उसको नहीं देख रहे हैं।
श्री देवचंद्र जी ने राज्य को पाने के लिए बारह वर्ष की उम्र में इच्छा उत्पन्न हुई और सोलह वर्ष की उम्र में चल पड़े और इतना भटकने के बाद चौदह वर्ष तक कांजी भाई से, कांजी भट्ट से चर्चा सुनने के पश्चात जगह जगह भटकने के पश्चात उन्हें राज्य का दर्शन हुआ। तो सुंदर साथ जी, भक्ति भाव की कोई उम्र नहीं होती है। जब हमारे अंदर वैराग्य उत्पन्न हो जाए तभी हम राज्य की राज्य की भक्ति कर सकते हैं और राज्य का साक्षात्कार हम केवल चालीस वर्ष की उम्र में नहीं, किसी भी उम्र में कर सकते हैं। आज सुंदर साथ में ये भ्रांति भी फैली हुई है कि श्री राज्य का स्वरूप करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाशमयी है, जिसका दर्शन कर लेने मात्र से हमारा शरीर छूट जाता है, इसलिए हमें चितवनी नहीं करनी चाहिए। तो सुंदर साथ जी, देवचंद्र जी को भी तीन बार दर्शन हुआ, पिया की अति प्रसन्न तीन बेर दिए दर्शन, उनका तो कहीं तन नहीं छूटा। इंद्रावती जी को भी हफ्ते में राज्य का साक्षात्कार हुआ, उनका भी तन नहीं छूटा। युगल दास जी ने दर्शन करके परम धाम के चप्पे चप्पे का वर्णन किया। परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी को साक्षात्कार हुआ, लेकिन इनके तन छूटने की बात तो कहीं नहीं है। इससे यह सिद्ध होता है कि सुंदर साथ जी, राज्य का दर्शन कर लेने मात्र से हमारा तन नहीं छूटता है। वो राज्य का दर्शन हमारे इन पंच भौतिक चक्षुओं से नहीं बल्कि आत्मिक चक्षुओं से होता है। श्रीमुख वाणी में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जो राज्य का परमात्मा का साक्षात्कार करता है वह उसकी मृत्यु नहीं होती, अपितु वह परम धाम के चप्पे चप्पे का, उनकी शोभाओं का, परम धाम की राज्य की शोभाओं का वर्णन करता है। तो सुंदर साथ जी, हमें इस मानव जीवन को मात्र इन गलत भ्रांतियों में न न गंवा करके अपने इस मानव जीवन को परमात्मा को पाने में, सत्य की सार्थकता को पहचानने में लगाना चाहिए, अन्यथा अंत में पश्चाताप के अलावा कुछ नहीं बचेगा। इसी के साथ मैं अपने दो शब्द को विराम देता हूँ। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रणाम जी।
या के प्रेमी के भूखन, या के प्रेमी के हैं तन, या के प्रेमी के वस्त्र, ये बसत प्रेम के घर, ये बसत प्रेम के घर। या के प्रेम श्रवण मुखबान। प्राणाधार सुंदर साज, परिक्रमा का अर्थ होता है परम धाम में घूम भ्रमण करना, अपनी अंतर्दृष्टि से। जैसे किसी मूर्ति के चारों तरफ हम घूमते हैं तो कहते हैं कि हम मूर्ति की परिक्रमा कर रहे हैं, या किसी पूज्य व्यक्ति के चारों तरफ घूमने को हम परिक्रमा कहते हैं। उसी तरह से पूरा परमधाम जो अक्षरातीत का हृदय है, अनंत प्रकार की सामग्री है, अनंत प्रकार की शोभा है, और शोभा भी ऐसी जो शब्दातीत। उसको देखने के लिए क्या चाहिए? पहली चौपाई शुरू होती है, अब कहूँ रे इश्क की बात, इश्क शब्दातीत साक्षात।
इसको कोई शब्दों में नहीं बांधा जा सकता। इश्क और प्रेम जब हमें सुनने को मिलते हैं तो एक विचाराधारा विचारधारा चल पड़ती है कि प्रेम योग माया की वस्तु है और इश्क परम धाम की। ये सबसे बड़ी भ्रांति है। वाणी की शैली ही ऐसी है जो Veda और किताब दोनों पक्षों के शब्दों को लेकर के चलती है। इसी प्रकरण में उन्नीसवीं चौपाई में कहा गया है, पहले चरण में इश्क बसे पिया के अंग, तो उसी चौपाई के तीसरे चरण में कहा जाता है प्रेम बसत पिया के चित्त। अंग को हृदय कहते हैं। प्रीतम के अंग में, हृदय में इश्क बसता है और प्रीतम के चित्त में प्रेम बसता है, दोनों में क्या अंतर है? इसलिए ऐसी धारणा नहीं बननी चाहिए कि प्रेम योग माया की वस्तु है और इश्क परम धाम की वस्तु है। ये तो भाषा भेद है। प्रेम शब्द हिंदी संस्कृत का है और इश्क शब्द फारसी का है। इस तरह के कई प्रसंग वाणी में दिए गए हैं। अब प्रेम क्या है और इस संसार में हमें किस तरह से रहना है? जैसे हमारे जीवन का कोई ना कोई एक आदर्श होता है। कोई बुद्ध को आदर्श मानता है, कोई विवेकानंद को, कोई दयानंद को, कोई शंकराचार्य को, कोई किसी वीर पुरुष को, कोई शिवाजी को अपना आदर्श मानता है और उसके अनुसार अपना जीवन चर्या चलाना चाहता है। हमें देखना चाहिए कि हम कौन हैं। हम इस संसार के नहीं हैं। हम कौन हैं? परमधाम की ब्रह्मात्मा। आए कैसे हैं? सुरता से आए हैं। हमारा मूल स्वरूप क्या है? परात्म। जो हमारे परात्म में होता है, जो परात्मा हमारी करती है, हमें वैसा ही इस संसार में करना चाहिए। किंतु ये तो हंसी का ब्रह्मांड है, और हंसी भी ऐसी जैसे सत्यवादी हरिश्चंद्र को ऐसा कर दिया जाए कि वो एक दिन में सौ बार झूठ बोले, उनकी बुद्धि को भ्रमित कर दिया जाए और बाद में उसकी रिकॉर्डिंग करके दिखाया जाए कि देखिए महाराजा हरिश्चंद्र, आप तो सत्यवादी रहे हैं और आपके बारे में प्रसिद्ध रहा है, सूर्य चरे टरे चंद्र टरे टरे जगत व्यवहार, पर दृढ़ श्री हरिश्चंद्र का टरे न सत्य विचार। लेकिन आज क्या हो रहा है? आप तो एक दिन में सौ बार झूठ बोल दिए। वो हरिश्चंद्र जो स्वप्न में भी झूठ नहीं बोलते थे, स्वप्न में अपना राज्यपाट दान में दे देते हैं। अगले दिन विश्वामित्र आते हैं, कहते हैं कि मुझे दक्षिणा चाहिए। राजा ने कहा कि खजाने से दे दिया जाए। विश्वामित्र कहते हैं कि ऋषि विश्वामित्र कि महाराज, तुमने रात्रि में सपने में दान में सारा राज्य मुझे दे दिया है, इस राज्य का एक तिनका भी तुम्हारा अब नहीं है। आजकल के कोई भी हो तो कहेगा कि हमने सपने में तो दिया था, सपने तो झूठा होता है। लेकिन वो हरिश्चंद्र है, अपने सत्य की रक्षा के लिए काशी जाते हैं, स्वयं को चंडाल के हाथों बेच देते हैं, अपने पुत्र को, इकलौता पुत्र है, अपनी महारानी को, वो भी किसी के घर जाकर नौकरी करने लगती है और स्वयं चंडाल की नौकरी करते हैं। और वो भी कैसी नौकरी, श्मशान घाट में जाकर के रहना 24 घंटे, चंडाल का काम करना। आखिर चंडाल के घर नौकरी करेंगे तो क्या काम करना पड़ेगा। किसी सेठ साहूकार के यहाँ नौकरी किए होते तो अच्छी नौकरी भी मिलती, किंतु जो चक्रवर्ती सम्राट हो, जो फूलों की सैया पर से सोता है, वो सत्य की रक्षा के लिए एक चंडाल का नौकर बनता है, और वो भी श्मशान घाट में। अपने इकलौते बेटे को सर्प से कटा हुआ वो देख रहा है, लेकिन कहता है अपनी महारानी से कि नहीं, बिना कर लिए मैं तुम्हें जलाने नहीं दूंगा। और वही होता है, महारानी को अपना वस्त्र फाड़ना पड़ता है कर चुकाने के लिए। इतनी सत्यता। वैसे ही कहानी यहाँ देखने को मिल रही है। परमधाम के ब्रह्मात्माओं का तन क्या है? प्रेम का तन। अभी आपने चौपाई सुनी, या के प्रेमे के वस्त्र, या के प्रेमे के भूखन, या के प्रेमे के हैं तन, या के प्रेमे के वस्त्र, ये बसत प्रेम के घर। पूरा परमधाम क्या है? अनंत प्रेम से भरा हुआ, क्योंकि अक्षरातीत का हृदय ही प्रेम का अनंत सागर है। एक अजीब सी बात लगेगी, कैसे संभव है कि अक्षरातीत के हृदय का प्रेम पूरे परमधाम में है? क्योंकि हम मानव हैं, मानव की बुद्धि लेकर के बैठे हैं। इस तथ्य को समझाने के लिए मैं आपको इस सृष्टि रचना का एक प्रसंग सुनाता हूँ। विज्ञान की एक विचारधारा है बिग बैंग थ्योरी। यह सिद्धांत कहता है कि सुई की नोक का जो भाग होता है उससे भी बहुत छोटा अंश में विस्फोट होता है और सृष्टि की रचना वहां से प्रारंभ होती है। आप सोचिए, ये तो वैज्ञानिकों ने केवल अनुमान लगाया है कि प्रकृति कितनी सूक्ष्म होगी, सुई की नोक के से भी से बहुत ज़्यादा छोटा उसका परिमाण दिया है, माइनस में बहुत छोटा परिणाम है वो। आप सोच सकते हैं अक्षरातीत का हृदय तो कुछ होगा। यदि एक बिग बैंग थ्योरी के अनुसार करोड़ों अरबों आकाशगंगाएं बन सकती हैं, एक एक आकाशगंगा में अरबों सूर्य हो सकते हैं, तो अक्षरातीत के हृदय का प्रेम अनंत परम धाम के रूप में दृष्टिगोचर क्यों नहीं हो सकता? आप सोचिए, आपकी बुद्धि को परम धाम की तरफ ले चलने के लिए जब परिक्रमा का वर्णन सुनाया जाता है, हौज कौसर, मानिक पहाड़, पुखराज, क्योंकि इस दुनिया में आप ये चीज़ें देखते हैं, पर्वत देखते हैं, नदियाँ देखते हैं, अच्छे अच्छे महल देखते हैं, पशु पक्षी देखते हैं, किंतु ये त्रिगुणात्मक है, स्वाप्निक है। और ऐसा परमधाम हो जिसका हर कण केवल प्रेम का हो, सत्य हो, चेतन हो और आनंदमयी है। ब्रह्मात्माएं जिनसे अक्षरातीत स्वयं प्रेम, प्रेम करते हैं और जो ब्रह्मात्माएं राज्य से प्रेम करती हैं। साहित्य की आलंकारिक भाषा में कहा जाए तो ये कहा जाएगा कि वे अक्षरातीत की हृदयेश्वरी हैं, अक्षरातीत के हृदय की स्वामिनी है वो परमधाम की आत्माएं। उनके वस्त्र, आभूषण, सारा तन सब कुछ प्रेम का है, क्योंकि प्रेम के घर के रहने वाली है। और इस संसार में जब हम आए हैं तो हमारी स्थिति क्या बन गई है? उठते बैठते सोते जागते हम तनाव में रहते हैं। मुझको अमुक ने ये कहा, मैं उसको ये कर दूंगा, वो व्यक्ति बहुत बुरा है। न जाने किस उधड़ बूंद में हम बने रहते हैं। 24 घंटे हमारी दिनचर्या क्या होती है, हमें क्या करना है, इस प्रकरण में बहुत अच्छी तरह से दिखाया गया है कि जो हमारा परम धाम का आचरण है, हम सारा तो आत्मसात नहीं कर सकते क्योंकि ये त्रिगुणात्मक जगत है। कितना भी संभल करके रहेंगे तो रज और तम का प्रभाव पड़ेगा हमारे ऊपर। कभी कभी क्रोध ना आए तो जलजलाहट तो आएगी, किसी के मन में घृणा के विकार कुछ आ भी सकते हैं, स्वाभाविक है। हाँ, ये संभव है हम दिन रात वाणी का चिंतन करें, चितवनी में रहें, सात्विक आहार करें, अपने मानसिक संकल्प को सकारात्मक दिशा में ले चलें तो संभव है हम विकारों से बहुत कुछ बच सकते हैं। या के प्रेम श्रवण मुख बान, परमधाम में क्या है? प्रेम श्रवण, कान केवल प्रेम ही सुनते हैं, मुखबान, मुख से प्रेम की ही बात निकलती है। या को प्रेम सेवा प्रेम गान, जिनकी सेवा में प्रेम है, गायन में प्रेम है। आप सोचिए, बोलना भी प्रेम का, सुनना भी प्रेम का, क्या संसार में हमसे होता है? संसार में जो सबसे मीठा रस है वो है निंदा रस।
निंदा रस इतना मोहक होता है, हर व्यक्ति चाहता है कि वो दूसरों की निंदा को अच्छी तरह से सुने। दूसरों की निंदा सुनकर व्यक्ति खुश होता है, क्योंकि उसके अहंग की पुष्टि होती है। चलो मैं तो अच्छा हूं, वो बहुत बुरा है। जब व्यक्ति दूसरे को बुरा समझ लेता है और अपने को अच्छा समझ लेता है तो मन ही मन खुश होता है, किंतु वह ये सबसे बड़ी भूल कर देता है। एक चीज संसार में समझ लीजिए, संसार में बुरे से बुरे व्यक्ति के भी साथ देने वाले होते हैं। रावण के भी बहुत सहयोगी थे, दुर्योधन और शकुनी के भी ज़्यादा सहयोगी थे। पांडवों के पास केवल सात अक्षौहिणी सेना थी और कौरवों के पास ग्यारह अक्षौहिणी सेना। भीष्म पितामह, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य जैसे धर्मात्मा भी पांडवों के विरोध में लड़ रहे थे और ये सबको मालूम था कि दुर्योधन अत्याचारी है, लेकिन अत्याचारी का साथ दे रहे थे। तो यदि आप ये सोचते हैं कि किसी की निंदा ही से ही हमारा कल्याण होगा तो ये आपका भ्रम है। इसका अर्थ ये नहीं कि कुछ अन्याय हो रहा हो तो मत बोलिए क्योंकि मेरी बदनामी हो जाएगी। नहीं, अन्याय हो रहा है तो भीष्म पितामह की तरह मौन नहीं होना चाहिए, विदुर की तरह बोलना चाहिए। लेकिन सत्य बोलने में, कटु सत्य बोलने में और निंदा करने में अंतर होता है। जिसकी निंदा हम किस करते हैं, यदि वो सामने आ जाए तो चुप हो जाते हैं। लेकिन विदुर का सिद्धांत था कि मुंह पर ही कहते थे, चाहे धृतराष्ट्र हो, चाहे भीष्म पितामह हो, चाहे दुर्योधन हो, वो मुंह पर ही कहते थे कि नहीं, ये अन्याय हो रहा है, हमसे ऐसा नहीं होता। हम सामने जिसकी प्रशंसा करते हैं, पीठ पीछे उसकी निंदा करते हैं, और ये घातक रोग है। हम आत्मसंतुष्टि की तरफ चल देते हैं कि वो व्यक्ति बहुत बुरा है और मैं बहुत अच्छा हूं। याद रखिए, आपके अंदर जो भी अच्छाई है, आपके जीवन ने प्रियतम परब्रह्म की तरफ अपने कदम बढ़ाए हैं, साधना की कसौटी में अपने को कसा है, श्रद्धा, समर्पण, ध्यान, वैराग्य, अभ्यास की अग्नि में अपने को तपाया है, तो आपके अंदर अच्छाई आई है। महामती जी ने एक चौपाई में कहा है कि रोम रोम कई कोट अवगुण ऐसी में गुनहगार, ये तो कहीं मैं गिनती पर गुन्हे को नहीं शुमार। मेरे शरीर में रोम रोम में करोड़ों अवगुण है, ऐसा क्यों कहा? इसके कहने का आशय यह है कि सुंदर साथ गुण और अवगुण की परिधि से ऊपर उठे। यदि हम किसी के गुणगान गाते हैं तो उसको बहुत अच्छा लगता है, और यदि हमने निष्पक्ष हृदय से कुछ समीक्षा कर दी तो उसको सुनकर उसका हृदय खिन्न होता है कि मुझको बुरा क्यों कहा जा रहा है। ये स्वाभाविक है, हर व्यक्ति अच्छा सुनना चाहता है, बुरा कोई नहीं सुनना चाहता। लेकिन जो व्यक्ति अच्छा सुनना चाहता है वह भी दूसरे को बुरा करके खुश होता खुश होता है। हमें इस संसार में क्या करना होगा? परम धाम में प्रत्येक ब्रह्मात्मा तो प्रेम ही सुनती है और अपने मुख से प्रेम ही बोलती है। सेवा में प्रेम है, गाने में प्रेम है, हर शब्द में प्रेम है। क्यों? क्योंकि हृदय में प्रेम है। जब हृदय में प्रेम है तो वो हृदय वो इंद्रियों से प्रकट होगा, मुख से, वाणी से, व्यवहार में सब कुछ वो प्रकट होगा। नख से सिख तक प्रेम के सिवा कुछ है ही नहीं। हमारे हृदय में घृणा का एक सरोवर है बहुत बड़ा, और उस सरोवर बढ़ते बढ़ते कभी झील बन जाता है, कभी सागर बन जाता है। हम घृणा की आग में जलने लगते हैं। हम सोचते हैं कि उससे घृणा हम करेंगे तभी हम खुश रहेंगे। ऐसा नहीं है। यदि हम किसी से घृणा करते हैं, किसी से ईर्ष्या करते हैं, द्वेष करते हैं, तो ये बुरे संस्कार हमारे चित्त में अमिट होने लगते हैं और हमारी साधना की राह में सबसे बड़ी बाधा बन जाते हैं। यदि हमने इन बुरे संस्कारों को हटा दिया तो हमारी परम धाम की राह बहुत सरल हो जाती है। हम माया का तन लेकर बैठे हैं और जीव रज और तम के बंधन में है। जब वो सतोगुण की भावना में आता है, सतोगुण के भावों में आता है, तो सोचता है कि मैं केवल चितवनी करूं, केवल वाणी पढ़ूं, मुझे क्या लेना देना इस झूठे संसार से। वो अपने को कुटस्थ करने लगता है। लेकिन जब वो रजोगुण जागृत होता है, तमोगुण अपने विकराल रूप में होता है, तो जब तक वो किसी को बुरा नहीं कर लेता, किसी की निंदा नहीं कर लेता, किसी से झगड़ा नहीं कर लेता, उसका भोजन ही नहीं पचता है। आत्मा दृष्टा होकर के देख रही है। आत्मा भी करे क्या? बेचारी परम धाम की आत्मा, अक्षरातीत की प्राणेश्वरी, हृदयेश्वरी जीव पर बैठ गई है और जीव ऐसा मिला है जो अपने विकारों से जूझ रहा है। इसलिए इस पहले प्रकरण में ये बात दर्शाई गई है कि हमें अपने हृदय में केवल प्रेम भरना है, घृणा के संस्कारों को, विषय विकारों के संस्कारों को, द्वेष को, ईर्ष्या को हटा देना है। आप जानते हैं, ईर्ष्या एक ऐसी ज्वाला है जो मनुष्य को जीते जी जला देती है। जैसे चीता के बारे में कहा जाता है, चिंता चीता से भी बुरी है। चीता तो मरे हुए शरीर को जलाती है, किंतु चिंता जीवित व्यक्ति को जलाती है। और ईर्ष्या रूपी चीता क्या करती है? ईर्ष्या की अग्नि तो न सोने देती है, न बैठने देती है, न खाने देती है, न पीने देती है, न ध्यान करने देती है। इसलिए ईर्ष्या की जो आग है हमारे जीव को दिन रात आतंकित भय के साये में जिलाती है कि पता नहीं मेरा प्रतिद्वंदी आगे बढ़ गया तो क्या होगा। ऐसा व्यक्ति संसार का सबसे दुखी प्राणी होता है। न उसको मुस्कुराते हुए देखा जा सकता है, न उसको शांति से खाते हुए देखा जा सकता है। बेचारा चैन की नींद भी नहीं सो पाता। ये तो मनोरोगी है। यदि हमारे अंदर ईर्ष्या की एक जरा सी दुर्गंध आती है तो हमें क्या करना है? हमें सोचना होगा कि हम कौन है। अपनी परात्म की भावना लीजिए। उठते बैठते सोते जागते जब आप परात्म के भाव में लगेंगे कि मैं परम धाम की आत्मा हूं, मेरे लिए ये संसार के विकार नहीं है। ईर्ष्या, द्वेष, घृणा तो ये रज और तम से पैदा होते हैं। रज और तम हमारी बुद्धि को परिवर्तित करके विकारों में ढकेल देते हैं, क्योंकि हमारे जीवन का आधार क्या है? प्रेम। इसलिए धनी ने क्या कहा है महामती जी के शब्दों में, इश्क है हमारी निशानी, बिना इश्क दुल्हा में रानी, इश्क बिना मैं भई वीरानी, बिना इश्क न सकी पहचानी। यदि इश्क नहीं है, प्रेम नहीं है हमारे जीवन में, तो हमारा जीवन एक सुनसान रेगिस्तान की तरह है जिसमें कोई भी पौधा नहीं है, हरियाली नहीं है, न पानी की बूंद है। यदि हम अपने जीवन को सुनसान बनाना चाहते हैं तो हम अपने को प्रेम से रहित कर दें। आप सोचिए, कुछ लोग सोचते हैं कि हमें किसी से क्या लेना देना, उन्हें किसी की पीड़ा का एहसास नहीं होता। अपना कमरा बंद कर लिए, अपने में खाए पिए, किसी से न बोलना न चलना, न किसी से न लेना न देना। आप सोचिए, ऐसा करने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप परम धाम की ब्रह्मात्मा हैं। 24 घंटे आप राज्य के भाव में रह नहीं सकते। आपको हंसने के लिए राज्य ने मुख दिया है, बोलने के लिए मुख दिया है, सद्व्यवहार की शिक्षा दी है, आपके हृदय में प्रेम का अंकुर भरा है। यदि आप किसी सुंदर साथ को देखकर मुस्कुरा नहीं सकते, अपने हृदय का स्नेह नहीं दे सकते, अपने हृदय के प्रेम से उसको सिंचित नहीं कर सकते, तो आप अकेले अकेले बैठकर इस जागने के खेल का रस नहीं ले सकते। व्यवहार ही है जो हमें लक्ष्य तक पहुंचाता है, क्योंकि आगे की चौपाई में ये बात कही जा रही है, या को ज्ञान भी प्रेम को मूल, या को चलन न होए प्रेम भूल।
दो बातें बताई। या को चलन न होए प्रेम भूल, उसके व्यवहार में प्रेम कभी समाप्त नहीं होता, प्रेम को भूलता नहीं है। सुंदर साथ परम धाम की ब्रह्मसृष्टि परम धाम के अपने व्यवहार में प्रेम को एक पल के लिए भूल भी भुला नहीं पाती है। इस संसार में क्या होता है, हम छोटी छोटी बातों के लिए लड़ते हैं, कहीं घूमने के नाम पर, कहीं किसी सीट के नाम पर। एक बस में सुंदर साथ को यदि चढ़ाया जाए तो सुंदर साथ भी दौड़ दौड़ करके अच्छी सीट खोजते हैं। हो सकता है सीट के लिए आपस में झगड़ा भी कर लें, छोटी छोटी बातों के लिए लड़ जाते हैं। वो व्यवहार में उनकी घृणा दिखाई देने लगती है। यदि हमारे व्यवहार में घृणा है तो घृणा कहाँ से पैदा हो रही हो रही है? हमारे हृदय से। यदि हमारे हृदय में घृणा है तो व्यवहार में अवश्य दिखेगी। हमारे हृदय में प्रेम है तो निश्चित है कि हम दूसरों की सुविधाओं का ध्यान रखेंगे। आज से लगभग 25 वर्ष पुरानी एक घटना है। मैं उस समय रतनपुरी आश्रम में रहा करता था। मैं कहीं जा रहा था, बस में, बस खचाखच भरी थी, मैं खड़ा था। एक छोटा स्टेशन आया, एक व्यक्ति दूर से धड़धड़ाते हुए आया। मैंने सोचा था कि अब सीट खाली हो गई, मैं बैठूं, तो दौड़ करके मेरे पास की सीट पर बैठ गया। मैंने कुछ नहीं बोला क्योंकि नैतिक रूप से मेरा अधिकार था, क्योंकि उसके नज़दीक मैं खड़ा था। कुछ देर और हुई, अगले स्टेशन पर एक सीट और खाली हुई। मेरे पास एक और व्यक्ति था खड़ा हुआ। उसने कहा कि आप बैठ जाइए। वैसे तो मैं नज़दीक था, लेकिन मैंने कहा कि नहीं आप बैठिए। वो कहने लगा कि नहीं आप बैठिए। मैं कहूँ कि आप बैठिए। अब समस्या हो गई, दोनों में कोई भी बैठने के लिए तैयार नहीं था। अंत में निर्णय ये हुआ कि आधी सीट पर आप बैठिए, आधी सीट पर मैं बैठूं। ये व्यवहार क्या दर्शाता है? यदि हम दूसरों के लिए जीना सीखेंगे, दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखेंगे, तो हम जीवन में सुखी रहेंगे। यदि हम किसी को प्रेम नहीं दे सकते तो हमें घृणा देने का नैतिक अधिकार नहीं होता। हम घृणा की भावनाओं से स्वयं दुखी होते हैं। दूसरों को प्रेम देंगे तो राज्य का प्रेम आप पर बरसेगा। आप किसी से मुंह फेरेंगे तो आप किसका अपमान कर रहे हैं? उसका अपमान कर रहे हैं जिसके हृदय में प्रीतम की बैठक है।
इसलिए या को चलन न होए प्रेम भूल। परम धाम में ब्रह्मसृष्टि के व्यवहार में कभी भी प्रेम समाप्त नहीं होता। हम पूरा व्यवहार में नहीं ला सकते तो कुछ व्यवहार, कुछ अंश मात्र तो परम धाम के आचरण का इस संसार में लाने का प्रयास करना चाहिए। आमतौर पर देखा जाता है कि सुंदर साथ में ही कितनी घृणा भरी होती है। पद के लिए, प्रतिष्ठा के लिए, धन के लिए सुंदर साथ भी आपस में लड़ते हैं, छोटी छोटी बातों के लिए लड़ते हैं। तो इसको ब्रह्मसृष्टि का व्यवहार नहीं कहा जा सकता, ये तो जीव का व्यवहार है। उस जीव के ऊपर हो सकता है परम धाम की आत्मा है, लेकिन वो अभी नींद में है। एक जागृत आत्मा के हृदय में प्रेम की सुगंधि आती है और वही प्रेम की सुगंधि पूरे शरीर में फैली होती है, उसके अंतःकरण में, उसकी इंद्रियों में। आत्मा ने प्रेम के स्वरूप को देखा। प्रश्न यह है कि हम अपने विकारों को कैसे दूर करें, अपने हृदय में प्रेम कैसे लाएं। प्रेम लाने का एक ही मार्ग है कि जो प्रेम का स्वरूप है उसको हृदय में बसाइए। जैसे मैं एक छोटा सा दृष्टांत देता हूं। कुछ वर्ष पहले महाभारत का सीरियल चला था। छोटे छोटे बच्चे उस सीरियल को देखकर अपने हाथों में धनुष बाण बना करके खेलने लगे थे। जो जैसी संगति में रहता है, जैसा सुनता है, वैसा ही बोलने लगता है, क्योंकि उसके हृदय में वैसे ही संस्कार बस जाते हैं। दुशासन क्यों पाप की तरफ चला? क्योंकि दुशासन की अटूट श्रद्धा थी दुर्योधन पर, और दुर्योधन को भ्रमित करने वाला था शकुनी। यदि दुर्योधन का छोटा भाई दुशासन नहीं होता और दुशासन को दुर्योधन से लगाव नहीं होता तो संभव था दुशासन इतने बुरे विचारों का नहीं होता। यदि आप अपने हृदय में केवल प्रेम भर लें और प्रेम आएगा, उठते बैठते सोते जागते अपने भावों में केवल राज्य को बसाए रखिए। यदि आप किसी के बुरे अवगुणों को देखेंगे तो क्या होगा? आपके मन में घृणा होगी, और जब घृणा का कीचड़ आपके हृदय में इकट्ठा होने लगेगा तो परिणाम क्या होगा? उस कीचड़ में कोई प्रेम का कमल का फूल नहीं निकलना है। कीचड़ से दुर्गंध आएगी और वो दुर्गंध आपके मनो मस्तिष्क में बैठ जाएगी। उन घृणा के संस्कारों में ही आप चलने लगेंगे, ध्यान में बैठेंगे तो प्रीतम की छवि कहाँ से आएगी? एक बार एक सेठ ने कहा, भगवान बुद्ध गए थे भिक्षा मांगने के लिए। सेठ ने कहा कि भगवान कल आप मेरे घर भोजन कीजिए। बुद्ध ने कहा कि अवश्य आऊंगा।
लेकिन सेठ ने कहा कि भगवान मुझे कुछ ज्ञान भी दे दीजिएगा। कहा कि अवश्य दूंगा। अगले दिन गए, अपने कमंडल में गोबर लेकर के रंग गए थे। जब सेठ ने घर से बाहर आकर खीर उनके कमंडल में डालना चाहा तो देखा कि इसमें तो गोबर भरा है। कहता है कि भगवान आपने क्या किया, इसमें गोबर क्यों रख करके लाए हैं, मैं खीर कैसे डालूं? बुद्ध कहते हैं कि सेठ जी तुम्हें अपने धन का बहुत अहंग है, तुम चाहते हो दिव्य ज्ञान, दिव्य ज्ञान तो शुद्ध हृदय में आएगा जब तक तुम अपने अहंकार का ये गोबर नहीं हटाओगे। तुम्हारे हृदय में दिव्य ज्ञान कैसे प्रवेश कर सकता है? आप सोचिए, आप अपने हृदय में अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत को बसाना चाहती हैं और आपके अंदर ईर्ष्या, द्वेष, घृणा का कीचड़ है तो कैसे प्रीतम के चरण कमल पड़ेंगे? प्रीतम तो हैं, लेकिन ये विकार आपको और धनी से दूर किए बैठे हैं, आपकी अंतर्दृष्टि नहीं खुल पा रही है। और इसके लिए आवश्यक है कि आप प्रतिदिन चितवनी में बैठिए। रात को सोने से पहले प्रीतम का ध्यान करके सोइए कि स्वप्न में भी कोई बुरे विचार न आए, घृणा के विचार न आए, स्वप्न में भी किसी के प्रति द्वेष के विचार न आए। सवेरे उठे तो उठ करके पहला काम किसी से बातचीत करने से भी पहले आवश्यक है। यदि शरद ऋतु हो तो कोई आवश्यकता नहीं है स्नान करने की। जो कर्मकांड करते हैं उनके लिए तो आवश्यक है कि स्नान करें। जो प्रीतम के प्रेम रूपी जल में स्नान करता है उसको भौतिक जल से स्नान न भी करे तो भी चल जाएगा, बाद में कर सकते हैं। आप संसार की तरफ देखे बिना अपने हृदय में अपने प्राणेश्वर की छवि को बसाइए। परिणाम क्या होगा? आपके प्रेम के संस्कार दृढ़ होते जाएंगे, अध्यात्म के संस्कार आपके इतने शक्तिशाली बन जाएंगे कि आप माया के कीचड़ में से निकल जाएंगे, आपके पैरों में कीचड़ जरा भी नहीं लिपटेगा। इसलिए या के प्रेम श्रवण मुखबान, या को प्रेम सेवा प्रेम गान, या को ज्ञान भी प्रेम को मूल। बहुत ऊंची बात कही है। ब्रह्म सृष्टि में जो ज्ञान है वो उसका मूल है प्रेम। ज्ञान का प्राण है प्रेम और प्रेम का प्राण है ज्ञान। हम बुद्धि से ज्ञान को हम ग्रहण जो करते हैं वो केवल कहने की वस्तु होती है। रावण Veda पाठी था, Veda पढ़ता था, लेकिन रावण समाधि नहीं लगाता था। रावण Veda पढ़ने में राम से आगे था, शब्दार्थ जानता था, वो मंत्रद्रष्टा ऋषि नहीं था।
इससे तो उसके दस सिर बताए गए कि Veda, चार Veda और छह अंगों का विद्वान था। इतना होते हुए वो विद्वान तो था, शब्द ज्ञान उसके पास था, चिंतन उसके पास नहीं था कि मैं ये जो कर रहा हूं इसका परिणाम क्या होगा। आचरण से भ्रष्ट था, मद्य वो पीता था, सरा मांस वो खाता था, पर स्त्री गमन वो करता था, असहाय प्राणियों की हिंसा क्रूरता पूर्वक वो करता था, Veda में जो कुछ वर्जित है उसी को वो आचरण में लाता था। तो परिणाम क्या हुआ? उसको राक्षस राज कहा गया। संभव है बौद्धिक धरातल पर राम रावण के समक्ष न ठहरते हों भले ही, लेकिन आचरण के दृष्टि राम जहां खड़े हैं उसकी चरण धूलि भी रावण नहीं बन पाया। इसलिए आज सारा संसार सोलह लाख वर्ष व्यतीत हो जाने पर भी मर्यादा पुरुषोत्तम राम को श्रद्धा के साथ स्मरण करता है, उनको भगवान तक कहता है। किस लिए? कि उन्होंने उसको आचरण में उतारा। हम परम धाम की ब्रह्मात्मा कहते हैं। संसार का कोई व्यक्ति पूछता है कि आप कौन हैं, तो आप क्या कहते हैं? हम तो परमधाम की ब्रह्म सृष्टि है। और सुंदर साथ तो उत्तेजना में यहाँ तक भी कह देते हैं, क्योंकि बीतक में चौपाई पढ़ रखी है, त्रिगुण तुम्हारे खिलौने। तो हम सुंदर साथ ये जरूर जोश में कह देते हैं कि अरे क्या ब्रह्मा विष्णु शिव तो हमारे सामने खिलौने के समान है, हम अक्षरातीत की अर्धांगिनी हैं, ब्रह्ममुनि हैं हम। आप सोचिए, बात तो सही है, आपकी आत्मा अक्षरातीत की अर्धांगिनी है, किंतु जिस जीव पर आपकी आत्मा बैठी है, कभी आपने आत्मचिंतन किया है कि आपका जीव ब्रह्मा जी से तेज बुद्धि तो रखता नहीं, विष्णु जैसी सहनशीलता क्या आपके जीव में है? आप सोचिए, भृगु जी जाते हैं, विष्णु भगवान लक्ष्मी के साथ सो रहे होते हैं और सोते समय विष्णु भगवान की छाती पर लात मारते हैं भृगु जी। विष्णु भगवान उठ बैठते हैं और कहते हैं ऋषि के चरण पकड़कर कि ऋषिवर, आपके कोमल पैरों में चोट तो नहीं लगी, दीजिए मैं दबा दूं। ये है महानता। क्या हम सुंदर साथ में विष्णु भगवान जैसी विनम्रता है? जब कोई व्यक्ति सो रहा होता है तो उसको कट शब्दों में उठाने पर उसको क्रोध आता है। और दूसरी बात है कि अपनी पत्नी के साथ कोई हो और उसका कोई अपमान करे तो भी उसको बहुत बुरा लगता है। लेकिन दोनों अवस्थाओं में विष्णु भगवान का क्रोध नहीं आता, चरण पकड़ लेते हैं। यही तो महानता कहलाती है। हम सुंदर साथ के पास थोड़ा धन आ जाता है, हम सबको कितने तुच्छ समझने लगते हैं। अपने ही सुंदर साथ को इतना तुच्छ समझते हैं कि कहाँ से ये लोग गांव के अनपढ़ काले कलूटे आ जाते हैं, हमारे मुख से ये शब्द निकलते हैं।
महानता क्या होती है? महानता वही होती है जो हम संसार के सभी प्राणियों को आत्मिक दृष्टि देखें। एक बार पेरिस के, फ्रांस का एक राजा आ रहे थे। उनका स्वभाव था कि यदि कोई छोटा कर्मचारी भी अभिवादन करता है था हाथ जोड़कर, तो वो भी उसी भाव से उत्तर देते थे। सभी कर्मचारियों को उन्होंने अभिवादन का उत्तर अभिवादन से दिया। उनका जो सचिव था कहता है कि सम्राट, आप क्या कर रहे हैं? इतने छोटे कर्मचारियों को आप हाथ जोड़कर उत्तर दे रहे हैं? राजा का उत्तर है कि पहले ये मानव तो हैं, कर्मचारी हैं तो क्या? साधारण किसी को नहीं समझना चाहिए, क्योंकि परमात्मा साधारण लोगों से ही ज़्यादा प्रेम करता है, इसी कारण उसने साधारण लोगों को ज़्यादा पैदा किया है। आप सोचिए, आप धनवान बन गए लेकिन गरीब को देखकर घृणा कर रहे हैं, तो ये आपकी महानता नहीं है। उस योगेश्वर श्री कृष्ण से सीखिए कि सुदामा को देखकर, जब सुदामा नाम सुनते हैं तो रुक्मिणी को भी भूल जाते हैं। देख सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणानिधि रोए, पानी परातों को हाथ छूने नैनन के जल सो पग धोए। अपने नेत्रों के आंसुओं से सुदामा के पैरों को धो दिया। ये महानता है। हम परम धाम की परमात्मा हैं, लेकिन क्या हम अपने रिश्तों को निभाने के लिए इतने कोमल हृदय के बन जाते हैं? हम तो भूल जाते हैं कि हमारे घर कोई आया है तो हमें व्यवहार भी कैसा करना चाहिए, हम किसके साथ क्या बोलें, कैसा व्यवहार करें। जब तक आप विनम्र नहीं बनेंगे, जब तक आप दूसरों को प्रेम देना नहीं सीखेंगे, तो आपके अंदर बुराई के संस्कार इकट्ठे होते जाएंगे। और जितना ही आपका हृदय विशाल बनेगा, दूसरों को प्रेम देंगे, आपकी भाषा में मधुरता होगी, व्यवहार में मधुरता होगी, तो वही मधुरता आपको राज्य की तरफ ले जाएगी। यदि आपके हृदय में शुष्कता आ गई, आपका हृदय कठोर बन गया, आपकी वाणी में कठोरता आ गई, तो आप सबसे बड़ा अपना अहित कर रहे हैं। जिन ब्रह्मा विष्णु और शिव को आप खिलौने कहते हैं, आप सोचिए भगवान शिव तो सारी दुनिया से मुंह मोड़े बैठे हैं, कैलाश में बैठे हैं, ध्यान में एक एक बार की समाधि लगाते हैं हजारों हजारों साल की, और आप ज्ञानपीठ में शिविर लगता है पांच दिन का, सुंदर साथ मन महसूस कर चितवनी में बैठे तो रहते हैं, लेकिन जैसे विपश्यना वालों ने जो नियम लागू किया है कि जाते ही मोबाइल सबके जब्त कर लिए जाते हैं, संगे पति पत्नी भी एक हफ्ते तक का यदि शिविर है तो बात नहीं कर सकते, कोई समाचार पत्र नहीं पढ़ सकता, कोई बाहर टहल नहीं सकता। वो नियम यदि मैं ज्ञानपीठ में लागू कर दूं तो जहां 500 आ रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि 20-25 भी आ पाएंगे। आप मोबाइल के बिना रह नहीं सकते, हंसी मजाक के बिना रह नहीं सकते। तो आप भगवान शिव की तरह कैलाश में जाकर जहां सारी दुनिया पहुंच नहीं सकती, संसार से छूट करके परमात्मा के प्रेम में डूबने का साहस कौन कर सकता है? आप यदि ऐसा बोलते हैं, ये ठीक है, परात्म के सामने ब्रह्मा विष्णु शिव खिलौने हैं, ये बात बिल्कुल सच है। हमारी आत्मा के सामने भी वो खिलौने हैं। चरण रज ब्रह्म सृष्टि की खोज थके त्रैगुण, कई विध करी तपस्या यो केवत वेद वचन। लेकिन शिष्टाचार क्या सिखाता है? एक बार ईश्वरचंद्र विद्यासागर और रामकृष्ण परमहंस का मिलन हुआ। दोनों में होड़ मची कि कौन किसके चरण छूता है। ये तो महानता कहलाती है। रामकृष्ण परमहंस ने कहा, आज ज्ञान का सागर मेरे पास आया है। तो सुनिए, ईश्वरचंद्र विद्यासागर की विनम्रता, वो कहते हैं कि परमहंस जी, सागर का पानी खारा होता है, न नहाने के काम आता है न पीने के काम आता है। यही तो मानता है। एक समान व्यक्ति यही सोचता है कि मुझसे बड़ा संसार में कोई विद्वान नहीं। वो अहंकार का ऐसा घेरा बना लेता है कि संसार निर्णय दे तो ठीक, अपने आप कहने लगता है कि मेरे जैसा कोई संसार में है ही नहीं। और वो जीवों की बात छोड़िए, ये वो लोग करते हैं जो अपने को सुंदर साथ में स्वरूप पर मानते हैं। तो यह घृणा, ये अहंकार, ये हृदय की कठोरता हमें राज्य से दूर कर रही है। इसलिए जो परम धाम का हमारा व्यवहार होना चाहिए उसको पूरा नहीं तो कुछ अंशों में हम आत्मसात करें। और इसके लिए एक ही औषधि है, सभी रोगों की एक ही औषधि है। जैसे मैंने कहा, यदि आप अपनी आत्मा को जागृत करना चाहते हैं तो चितवनी, यदि अपने विकारों को दूर करना चाहते हैं तो चितवनी, प्रेममयी चितवनी, बौद्धिक चितवनी नहीं। बौद्धिक चितवनी तो बहुत लंबे समय से चल रही है।
और इसलिए मैं चाहता हूं कि सुंदर साथ परिक्रमा, सागर, श्रृंगार, खिलवत में गोते लगाए, क्योंकि ये चार किताबें तारतम का तारतम है, अक्षरातीत के हृदय का बहता हुआ रस है। और इन चार किताबों का जब तक अवतरण नहीं हो, हुआ होता तो किसी भी की भी आत्मा यथार्थ रूप से जागृत नहीं हो सकती थी। नख से सिख तक युगल स्वरूप की शोभा में डूबना हमारा नैतिक उत्तरदायित्व होता है। हम परम धाम में क्या करते रहे हैं वो इस प्रकरण में अच्छी तरह से दर्शाया गया है। प्रेम की गरिमा क्या है इस प्रकरण में एक चरण में स्पष्ट बताई गई है कि इश्क राखे नहीं संसार, इश्क अखंड घर दातार। परम धाम देने वाला कौन है? प्रेम। प्रेम कहां से आएगा? चितवनी से। हमारे अंदर के विकार कब जाएंगे? जब हम चितवनी करेंगे, क्योंकि राज्य निर्विकारता के स्वरूप है। जिसको जो ध्यान में लाएगा वैसा ही हो जाएगा। यत मनसा ध्यायत तत् वाचा वदत, यत वाचा वदत तत् कर्मणा करोत, यत कर्मणा करोत तत् अभिसंपद्यते। ये दर्शन हमारी दार्शनिक मान्यता है कि जो जिसका ध्यान करता है वैसा ही हो जाता है। ब्रह्म का चिंतन करने वाला ब्रह्म की तरह निर्विकार होगा, काम का चिंतन करेगा कामी होगा, ज्ञान का चिंतन करेगा ज्ञानी होगा, योग का चिंतन करने वाला योगी होगा। इसलिए राज्य के प्रेममय स्वरूप को आप हृदय में बसाना प्रारंभ करेंगे तो आपके हृदय से घृणा भी निकल जाएगी, क्रोध भी निकल जाएगा, अहंकार भी निकल जाएगा। और जो अक्षरातीत के हृदय में प्रेम का सागर उमड़ता है उसकी रसधारा आपके हृदय में भी आने लगेगी, आपकी जीवनचर्या ही बदल जाएगी। इसलिए प्रत्येक चर्चा में, प्रत्येक प्रवचन में अपने टूटे फूटे शब्दों में मैं प्रयास यही करता हूँ कि सुंदर साथ में एक चितवनी का संदेश जाए। विगत 300 वर्षों से जो चितवनी की ज्योति जलनी चाहिए थी वो मध्यम पड़ गई है। कारण ये, मैंने उस दिन भी चर्चा में कहा था कि श्री जी के अंतर्धान लीला के पश्चात तीसरे सृष्टि विष्णु सौ वर्षे प्रेमी पीवेगा शब्दों का सार जो ईश्वरीय सृष्टि का जब राज्य आया, यानी ज्ञानियों की प्रधानता हो गई, तो उन्होंने चितवनी को किनारे कर दिया। शब्द ज्ञान उनके लिए विशिष्ट रह गया था, कुछ बंदगी कुछ पाठ महत्वपूर्ण रह गया। जब जीव सृष्टि आई तो उसने वह भी बंद कर दिया, उसने ज्ञान को भी ताले से बंद, ताला लगा दिया ज्ञान पर भी। चितवनी तो पहले ही बंद हो गई थी, केवल कर्मकांड की बढ़ोतरी हो गई। तिलक लगाए हो कि नहीं, माला पहने हो कि नहीं, परिक्रमा किए हो कि नहीं, प्रसाद लिए हो कि नहीं, इसकी माता हो गई। न ज्ञान, न चितवनी, न समर्पण, न श्रद्धा।
केवल डंडे से कर्मकांड को मनवाना यही उनका लक्ष्य रह गया और आज भी वही चल रहा है। इसलिए आप सब सुंदर साथ मेरी बात ना मानिए, वाणी की पुकार सुनिए। जो सागर में कहा है, श्रृंगार में कहा है, परिक्रमा में कहा है, और तो और मैं कहता हूँ राज से लेकर क्यामत नामा तक केवल चितवनी की महिमा दर्शाई गई है। संसार का प्रत्येक ग्रंथ यही कह रहा है कि जीवन का स्वरूप और लक्ष्य है परमात्मा का साक्षात्कार। हमारे समाज में एक उल्टी विचारधारा चल गई है कि यदि तुम परमात्मा को देखोगे, राज्य को देखोगे, तो जैसे सूर्य जब उदय होता है तो छाया समाप्त हो जाती है, राज्य सामने आएंगे तो शरीर छूट जाएगा। बात कहीं की, कहाँ की और कहाँ जोड़ लिया जाता है। यह सत्य है कि जब सूर्य का प्रकाश होता है तो छाया समाप्त हो जाती है, किंतु दुनिया का जीवन परमधाम की आत्मा थोड़े। सूर्य के सामने सूर्य की किरण जितना रहती है उतना ही जगमगाती है। इसलिए हम राज्य के सामने यदि आते हैं, राज्य हमारे सामने आएंगे तो हम तो मरने, मृत्यु भी होगी तो टल जाएगी। Veda ने क्या कहा है? तमेव विदित्वात् मृत्युमेत, उस परमात्मा को जानकर ही मृत्यु के बंधन से छूटा जा सकता है। आप गीता के प्रसंग को याद कीजिए, जब नागजी भाई को मलकुल मौत झलुबिया, मौत तड़प तड़प कर रह जाती है कि इनको मैं ग्रास कर लूं। श्री जी ने अपने प्रेम की मेहर की नजर नागजी भाई की आंखों में डाली। मौत सारी ताकत लगाकर भी नागजी भाई को अपने पंजे में नहीं ले सकी। आप सोचिए, वे अथर्ववेद के एक मंत्र में क्या कहा गया है? ब्रह्मचर्येण तपसा देवा मृत्युम उपाग्नात् इंद्रोह ब्रह्मचर्य देवभ्य स आर्वर्त। ब्रह्मचर्य रूपी तप से देवताओं ने मृत्यु को जीत लिया। आप राज्य का ध्यान करने से इसलिए डर रहे हैं कि मर जाऊंगा? अरे भाई, पहले तो मरेंगे नहीं, लेकिन उससे बड़ा सौभाग्य क्या होगा कि शरीर छूटते समय साक्षात युगल स्वरूप सामने हो। ऐसा कभी नहीं हुआ है कि राज्य का ध्यान करने से किसी का शरीर छूटा हो, बल्कि आयु और बढ़ जाएगी। आप सोचिए, यह चितवनी आपको राज्य का दीदार कराती है। यह चितवनी राज्य के नख से सिख तक की शोभा को आपको हृदय कमल में बैठाती है। यह चितवनी आपको वाणी के रहस्य दर्शाती है, क्योंकि या को ज्ञान भी प्रेम का मूल, प्रेम से जो ज्ञान आता है। श्री मोहम्मद के ए मोमिनो, ये ऐसी बका कुंजी इलम, यह मेहर देखो महबूब की, तुमको आप पढ़ावे खुद कसम। आपके हृदय में यदि प्रेम आ जाएगा तो आप क्या करेंगे? आपको बुद्धि की दौड़ लगाने की ज्यादा आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक विद्वान बना जाता है, दिन रात बुद्धि से ग्रंथ पढ़े जाते हैं, शब्द ज्ञान उसमें आ जाता है। आप बुद्ध को देखिए, सात वर्षों की कठोर साधना दिन रात समाधि में है, मन को एकाग्र कर रहे हैं। प्राणायाम से लाभ में एक बताया गया है, तथा क्षीयते प्रकाश आवरणम, यानी ज्ञान का प्रकाश जो बुद्धि के द्वारा होना होता है प्राणायाम करने से वो नष्ट हो जाता है। जब माया का आवरण हट जाएगा तो ज्ञान का प्रकाश स्वाभाविक हो जाएगा। इसलिए एक समान विद्वान को जिस सत्य को ग्रहण करने के लिए दिन रात पढ़ना पड़ता है, योगी को दिन रात उतने पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि उसका चित्त समाहित होता है, ज्ञान स्वतः प्रवेश कर जाता है। इसलिए ऋषियों की जितनी प्रतिभा तीक्ष्ण होती थी, ऋतंभरा प्रज्ञा ऋषियों की है, विद्वानों की नहीं है। विद्वान तो रट्टा लगाते हैं या दिन रात परिश्रम करते हैं तो वो ज्ञान आता है। ब्रह्मसृष्टि को चाहिए कि वो अपने हृदय में प्रेम भरे, प्रेम भरकर जब वो अपने प्राणेश्वर को पुकारेगी तो वाणी कहती है, तुम आए सब आइया, दुख गए सब दूर। प्रीतम के चरण कमल आ जाएंगे तो बाकी क्या रहेगा? कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। या क्यों प्रेम, प्रेम सहज स्वभाव, सहज स्वभाव हमारा प्रेम का बन जाए, बनावटी नहीं। हम बनावटी मीठी बोली न बोले, जो हमारे हृदय में हो वही वैसा ही बाहर होना चाहिए। तन दिल दो के रूह का यह सो, जो हमारी जबान पर हो वही हमारे दिल में हो, वो पर धाम की ब्रह्मसृष्टि की पहचान है। इसलिए धाम धनी क्या कह रहे हैं, या को प्रेमे सहज स्वभाव। सहज स्वभाव का तात्पर्य है सामान्य व्यवहार, हृदय से प्रेम छलकता हो हमारी वाणी में, हमारे व्यवहार में, हमारे श्रवण में। हम किसी की निंदा सुनकर खुश ना हो, बल्कि आत्मचिंतन करें कि हमारे अंदर क्या कमियां हैं, उन कमियों को हम निकालें। तो ऐसा करते करते हमारा जीवन एक स्वर्णिम पथ पर चलने लगेगा। अन्यथा क्या है, एक नीतिकार ने कहा है, खला सरसप मात्राणि पर छिद्राणि पश्यत, आत्मना विल्लु मात्राणि पश्यन्य अपि न पश्यत। दुष्ट व्यक्ति क्या करता है, दूसरों के दोषों को जो सरसों के बराबर होते हैं बार बार देखता है, उसको शोर मचाता है, और उसके दोष बिल्लु के बराबर, बेल का फल कितना बड़ा होता है उतने बराबर उसके दोष होंगे तो भी देखते हुए भी अनदेखी कर देता है। तो नुकसान किसका होता है? उसका। सुंदर साथ को क्या सोचना होगा कि ये सारे सुंदर साथ किसके अंग हैं? राज्य के। हम पीठ पीछे निंदा किसी के ना करें। यदि उसमें कोई गलतियां हैं तो सीधे उससे जाकर के उसको सलाह दें कि आप ऐसा कीजिए, लेकिन पीठ पीछे निंदा करके हम अपने हृदय दूषित करते हैं।
जैसा कि धामधनी ने हमें परम धाम का मार्ग दिखाया, परम धाम में यदि कदम रखना है, परम धाम का दीदार करना है, अपनी आत्मा के स्वरूप को देखना है, युगल स्वरूप को देखना है, तो केवल एक चाहिए, केवल प्रेम। इसके बिना न पाइए ये जुनूर्त जल्लाक। चाहे हम कुछ भी कर लें, अरबों खरबों बार राज्य का नाम ले लें, सौ एक सौ आठ बार नहीं, एक लाख आठ बार भी वाणी पढ़ लें, लेकिन यदि हमारा हृदय कठोर है, प्रेम नहीं, तो राज्य नहीं आने वाले। आप सोचिए, यदि एक खरब बार संसार में जितने लोग हैं, अरबों की जनसंख्या है सात अरब के लगभग, सात अरब लोग दिन रात कुछ दिन रासमा रासमा जप करें या तारतम का जप करें तो कुछ खरब बार जप हो जाएगा। और यदि जप से ही होता है तो जितने इलेक्ट्रॉनिक साधन है उसमें रिकॉर्ड कर दीजिए, अपने आप बजते रहेंगे, खरबों बार जप हो जाएगा तो क्या अक्षरातीत सामने आ जाएंगे? नहीं। हृदय में प्रेम की सुगंधी होनी चाहिए। गोपियों ने कभी जप नहीं किया, माला लेकर नहीं बैठी, गोपियों ने अपने हृदय से पुकारा था, इसलिए कृष्ण को विवश होकर करना पड़ा था। उद्धव मोहि ब्रज बिसरत नहीं, उद्धव मैं ब्रज को भुला नहीं पा रहा हूँ, न गोपियों को भुला पा रहा हूँ, न माँ यशोदा के प्रेम को भुला पा रहा हूँ। जो अक्षरातीत हमारे हृदय में बसता है उसको किसी जप से नहीं पाया जा सकता, पूजा पाठ से नहीं पाया जा सकता। उसके लिए केवल चाहिए हृदय का प्रेम, और वही हृदय का प्रेम हमें दूसरों सुंदर, दूसरे सुंदर साथ से भी करना होगा कि यदि हम स्वप्न में भी किसी का हृदय न दुखाएं, यदि हमारे हृदय की विकृति किसी के दुख का कारण बनती है तो हमारे हृदय में और विकृति वो बनेगी। या को प्रेमे सहज स्वभाव, ये प्रेमे देखे दाव। प्रेम अवसर देखता है। यदि हमारा हृदय प्रेम के भावों से, प्रेम के पुष्पों से सज गया है तो संसार की कोई शक्ति नहीं। राज्य भी चाहेंगे कि मैं उसके हृदय में अपनी शोभा न बसा पाऊं तो राज्य नहीं रुक नहीं सकते। इसलिए हमारे लिए अवसर कौन खोलता है? केवल प्रेम। हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, किसी किसी पारिश की जरूरत नहीं है। किसी महान पुरुष के निकटस्थ होने के लिए होड़ लगी रहती है। जब आनंद को कहा गया कि भगवान बुद्ध की सेवा में बहुत कष्ट हो रहा है, कोई सेवा नहीं हो पा रही है, आनंद तुम्हें उनकी सेवा करनी होगी। तो आनंद ने शर्त रखी कि मैं भगवान बुद्ध के कमरे में नहीं सोऊंगा, उनके कक्ष में मैं नहीं सोऊंगा, किसी अलग झोपड़ी में जाऊंगा, सोऊंगा। और जब भगवान बुद्ध किसी विशिष्ट के व्यक्ति के यहाँ अतिथि बनकर के जाएंगे तो भी मैं उनके साथ नहीं जाऊंगा। ऐसा क्यों कहा? आनंद जानते थे कि भगवान बुद्ध के साथ मैं रहूंगा तो जो अन्य भिक्षुक हैं वो सोचेंगे कि भगवान बुद्ध के साथ यही रहता है, और परिणाम स्वरूप उनको घृणा का शिकार बनना पड़ता। अन्य भिक्षुओं में ईर्ष्या पैदा हो जाती। लोग ये सोचते हैं कि किसी महापुरुष के निकटस्थ बाह्य रूप से हो जाएंगे तो उनके हृदय में भी जगह बन जाएगी। ये सबसे बड़ी भ्रांति है। या उससे सिफारिश हो जाएगी तो कुछ हो जाएगा, ऐसा नहीं। जो जितना ही अध्यात्म के शिखर पर होता है, न्याय के सिंहासन पर उतना ही विराजमान होता है। सतगुरु देवचंद जी अपने पुत्र बिहारी जी पर कोई कृपा नहीं कर सके, क्योंकि बिहारी जी के अंदर प्रेम नहीं था। कोई भी महापुरुष संसारिक रिश्तों से नहीं बंधा होता है, वो आत्मा के प्रेम के धागे से बंधा होता है। इसलिए यदि आप सोचते हैं कि किसी की समीपता से हमें कुछ मिल जाएगा तो उससे अच्छा है आप अपने हृदय में प्रेम की ज्योति जलाइए। प्रेम की रसधारा आपके हृदय में आ गई तो आपके लिए सुनहला अवसर आ जाएगा कि राज्य के चरण कमल आपके हृदय में आ जाएंगे। और वो महापुरुष जिनके साथ आप निकटस्था करना चाहते हैं वो चलकर आपके पास आएंगे, राज्य चलकर आपके पास आएंगे। आप एक कदम आएंगे, राज्य सौ कदम आएंगे। आप चल करें, चल करके उनके पास जाना चाहेंगे तो राज्य दौड़ करके आपके पास आएंगे। और ये कब होगा? केवल प्रेम से। और प्रेम की उस मंजिल पर कौन ले जाएगा आपको? केवल चितवनी की प्रक्रिया। बिना प्रेम न कछुए पाइए। यदि आपके पास प्रेम नहीं है तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। या के सब अंग प्रेम सुहाइए। कितनी ऊंची बात यदि सुंदर साथ इस चीज को याद कर ले कि बिना प्रेम न कछुए पाइए तो शायद जीवन की दिशा बदल जाए। ये जो राग द्वेष पैदा होते हैं, किसी के भी निकटस्थ होने के लिए एक होड़ मचती है कि हम इनके निकट हो जाएं तो उसको निकटस्थ बनने के लिए क्या सोचता है कि दूसरों की शिकायत करें करूं और अपनी प्रशंसा करूं तो उनकी दृष्टि में मैं चढ़ जाऊंगा। ये सबसे बड़ी भूल होती है।
जब फूल खिलता है तो सुगंध उससे अपने आप निकलने लगती है। कोई भी परमहंस, कोई छोटा मोटा बच्चा नहीं होता कि उसके निकटस्थ होने के लिए दूसरों को निंदा करने की और अपनी महिमा गाने की आवश्यकता होती है। जो हजार किलोमीटर भी दूरी होता है, किंतु उसने अपने प्रेम को जीवन का अंग बना लिया होता है, उसके हृदय में प्रेम होता है, तो अक्षरातीत के चरण कमल उसके हृदय में पड़े होते हैं। और जिसके हृदय में राज्य का स्वरूप बस जाता है उससे कौन प्रेम नहीं करेगा। इसलिए राग द्वेष के ये बंधन, घृणा और निंदा के ये विकार हमको दीमक की तरह खा रहे हैं। हमारी आत्मा की जागृति में सबसे बड़ी बाधा है। कदाचित हम बहुत बड़े विद्वान बन गए, कदाचित हमने राज्य की झलक भी पाली, किंतु यदि हम घृणा के संस्कारों से अपने को मुक्त नहीं कर पाए, ईर्ष्या और द्वेष के संस्कारों को हमने तरजीह दी है, उनके बंधन में फंस गए हैं, तो इसका तात्पर्य यह है कि हम अपनी आत्मिक संपदा को खो रहे हैं। हमारी आत्मा में जो प्रीतम के प्रेम का एक प्रवाह बहना चाहिए था वो अवरुद्ध हो जाता है। इसलिए राज्य ने हमें एक दिशा निर्देश दिया है कि परम धाम की ब्रह्मात्माओं में प्रेम सहज स्वभाव है उनका, उनका तन मन सब कुछ प्रेम का है, व्यवहार भी प्रेम का है। हम संपूर्ण रूप में नहीं तो कुछ रूप में आत्मसात करें तो हमारा जीवन धन धन हो जाएगा। महामती जी ने क्या कहा है? प्रेम प्याला में भर भर पीऊं, त्रैलोकी छाक छकाऊं, चौदह भवन में करूं उजाला, फोड़ ब्रह्मांड पीऊ पास जाऊं। हर ब्रह्मात्मा को ये प्रण लेना होगा कि हमारे हृदय में घृणा के लिए कोई स्थान नहीं होना चाहिए। Veda में एक बहुत ऊंची बात दर्शाई गई है। हम सुंदर साथों केवल Veda की हंसी उड़ाते हैं, दूसरे ग्रंथों की भी हंसी उड़ाते हैं। सच यह है कि न हम वाणी के कथनों को मानने के लिए तैयार होते हैं, न धर्म ग्रंथों के कथनों का सम्मान करना जानते हैं। क्या कहा है? मधुमत में निष्क्रमणम। जब हम कहीं बाहर जाएं तो हमारा अलगाव होना कैसे होना चाहिए? मधुमत में निष्क्रम निष्क्रमणम, मधुर के समान मीठा हो।
मदमत में निष्कम निष्क्रमणम, मदमत में परायणम, हमारा आगमन हो, हम कहीं आए तो उसी मधु के समान मीठे हृदय से आए। वाचा वदामि मधुमत, मैं मधु के समान मीठी वाणी बोलूं, भूयांसम में मधु सदृश, और मेरा हृदय भी मधु के समान मीठा हो जाए। आप सोचिए कितनी ऊंची बात कही गई है। किंतु जब मैं देखता हूँ मंच पर विद्वानों की गर्जन ध्वनि, तो मुझे बहुत आश्चर्य होता है कि हम मंचों पर भी बैठकर दूसरे के प्रति घृणा के भावों से भरे हुए शब्द उस समय निकाल रहे होते हैं जब हमारे सामने ब्रह्मवाणी पधराई होती है। तो प्रश्न यह है कि हम ब्रह्मवाणी की चर्चा कर रहे हैं या कौन सी समाज को शिक्षा देने जा रहे हैं। आवश्यकता यह है कि हम एक ही चीज को हृदय में बसा ले बसा लें, बिना प्रेम न कछुए पाइए या के सब अंग प्रेम सुहाइए, तो हमारा जीवन बदल जाएगा, हमारी दिशा बदल जाएगी और हम यहीं बैठे बैठे अपने प्राणेश्वर प्राणवल्लभ को हृदय मंदिर में बसा सकेंगे और हमारा जीवन धन धन हो जाएगा, समाज भी धन धन हो जाएगा और जागनी ब्रह्मांड में हमारा आना भी धन धन हो जाएगा। मैं सब सुंदरता से आग्रह करता हूँ कि चितवनी की महत्ता को समझें और अड़ोस पड़ोस में इसकी ज्योति जलाएं ताकि एक नए समाज का निर्माण हो जो अपनी आत्मचक्षुओं से अपने प्राणेश्वर को देख चुका हो। और ये मिथक को तोड़ना हमारा नैतिक उत्तरदायित्व है कि संसार में राज्य को पाया नहीं जा सकता। यदि संसार में नहीं पाया जा सकता तो कब पाया जाएगा? Tartam-Vani के उतरने के बाद भी यदि ये कहना कि राज्य को पाया नहीं जा सकता, ये तो सत्य को झुठलाना है। प्रणाम जी।
बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। बंदो Satguru चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम। अशुभ हरन मंगल करन को धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति श्री मेहराज सुनाम। तेज कुंवरी श्यामा युगल को पल पल करूं प्रणाम। पिया जी को पल पल करूं प्रणाम। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रणाम जी सुंदर जी।
मैं आज मानव शरीर की उपयोगिता तथा नश्वर नश्वरता के बारे में संबोधन करूँगा। हम हम सबको यह विदित ही है कि हमें यह शरीर कुछ साल पूर्व ही प्राप्त हुआ है और कुछ समय रहने के पश्चात यह शरीर मिट्टी में ही मिल जाएगा। इसीलिए श्री महामती जी कहती हैं, नामे जाको प्रपंच तिनका मूल यह शरीर, यह वंथे बाग विस्तारो जानो प्रगटिया मृग जल नीर। अर्थात जिसे झूठ कहते हैं उसका मूल यह शरीर है, अर्थात यह शरीर झूठ का भंडार है जो हमें मृत्यु और बुढ़ापे का शिकार बना देता है। जिस प्रकार मृग तृष्णा रूपी जल से प्यास को नहीं बुझा सकता, उसी प्रकार इस शरीर रूपी वन तथा बाघ रूपी परिवार की शोभा है, इससे हमें सुख शांति की प्राप्ति नहीं हो सकती। और इसीलिए हमें यही कहा जा रहा है कि रेगिस्तान में बालू पर पड़ने वाली किरणों से उत्पन्न होने वाले दृश्य को हिरन जल समझकर भ्रमित हो जाता है तथा एक सुंदर वन से अनेक सुंदर बागों का समूह फैल जाता है। उसी प्रकार इस शरीर से उत्पन्न होने वाले बच्चे बागों की तरह खूबसूरत तो होते हैं, मगर ये नश्वर होते हैं। इन्हीं के इन्हीं को सब कुछ समझ लेना तथा जीव परम तत्व से वंचित रह जाता है। जो लोग इसी को सब कुछ समझ लेते हैं और आत्मा कल्याण का मार्ग नहीं अपनाते, उन्हें मृत्यु के समय निराश होना पड़ता है। ये धुतरी को क्यों धरिए जो पलते रंग परवान, विश्व डाले वैराट सो सो भी निगलसी निर्वाण। हमें इस शरीर पर कभी भी भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये शरीर किसी भी क्षण हमारे जीव का साथ छोड़ सकता है। यह सारा ब्रह्मांड जिस वैराट पुरुष Adi-Narayan की वंदना करता है, यह शरीर उसको भी निगल लेता है। कालमाया के ब्रह्मांड में सभी के शरीर प्राकृतिक होते हैं। Adi-Narayan के शरीर को निगल लेने का तात्पर्य है कि महाप्रलय में उनका भी शरीर अस्तित्व में ना रहना। मैं तो आई तुम खातिर, तुम जानी नहीं सुपन, मैं तो सुपना हो गई, अब दुखड़े देखो चेतन। श्री महामती जी यहाँ पे शरीर की उपयोगिता के बारे में हमें कहती हैं कि यह शरीर ही एक साधन है जिससे हम अखंड सुख को पा सकते हैं और अपने आत्मा का कल्याण कर सकते हैं। ये शरीर ही है जो मोक्ष और धर्म का कारण बनकर आया है, मगर हम इसकी उपयोगिता को नहीं समझ पाते। और यह शरीर हम इस संसार में भोग में फंस जाते हैं और अपने जो सुख हमको लेना चाहिए उसकी तरफ नहीं पड़ पाते, मगर हम माया को ही ज़्यादा जोर देते रहते हैं। और इस शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम, प्राणायाम, ठीक मात्रा में खान पान की भी आवश्यकता है, क्योंकि हम इस संसार में मोह के भवसागर में डूब जाते हैं तथा इस शरीर का उपयोग ना करके हम इस संसार के भोग में फंस जाते हैं और ये जो अवसर हमें प्राप्त हुआ है इसे हम खो देते हैं। इसीलिए श्री महामती जी कहती हैं कि ये अवसर क्यों भूलिए, जित पाइए सुख अखंड, या बिन या सुख बिना ना मिले जो खोज फिरो ब्रह्मांड। अर्थात यह शरीर ही है जिससे हम अखंड ब्रह्मानंद पाए जा सकते हैं। और अगर हम इस ब्रह्मानंद को ना पाके यह सुंदर अवसर क्यों खोएं। हमें अगर इस चौदह लोकों के ब्रह्मांड में खोजा जाए तो यही निष्कर्ष निकलेगा कि ये जो अखंड सुख है वो बिना मानव तन के नहीं प्राप्त हो सकता। सुंदर साथ जी, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि हमको इस माया को जोर न देते देते हुए हमें अपने अखंड सुख को प्राप्त करना चाहिए, जिसके लिए हम यहाँ पे आए हैं। इसी के साथ मैं अपने वचनों को विराम देता हूँ। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, सदगुरु महाराज की जय। प्रथम लागू दो चरण को, धनिये ना छोड़ायो चिन। लाख तली लाल एड़िया, मेरे जीव के यही जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहूँ, धनी नजर खोलो बातुन। पल न वालो निरखू नेत्रे, मेरे जीव के यही जीवन। मेरे जीव के यही जीवन। तारतम रस बानी कर पिलाइए जाको, जहर चढ़ा होए जिमी का, सुख होवे ताको, सुख होवे ताको। जो जीव नींद छोड़े नहीं। तो जो इतने दिन से यहाँ पे हम चर्चा सत्संग सुनते आ रहे हैं, अभी भंडारे के निमित्त पर हमने सुना, उससे पहले एक महीने तक बीतक चल रही थी तो उसमें भी हमने सुना। और राज्य की मेहर से कोई ना कोई माध्यम से पिछले कितने सालों से वो हमें सुनाते ही आ रहे हैं चर्चा सत्संग, किसी ना किसी रूप में कोई ना कोई कार्यक्रम आयोजित करके भी हमें जगाने का प्रयास करते हैं, कोई ना कोई सुंदर साथ हमारे घर पे आके भी जगाते हैं। तो ये जो बहाने हैं वो राज्य बना रहे हैं हमें जगाने के लिए और हमारी आत्मा को जागृत करने के लिए। लेकिन कहीं ना कहीं हम सुंदर साथ से ये चूक हो रही है कि हम वाणी तो सुन रहे हैं, सत्संग में भी भाग ले रहे हैं, पहले जो वाणी हमने रुमालों में लपेट के रखी थी, वाघा वस्त्र पहना के उन उसकी आरती पूजा करना या भोग वगैरह लगाना, ये हम सब कुछ समझ बैठे थे। धीरे धीरे राज्य ही की मेहर से वो वाणी रू, रुमाल से बाहर आई और हमने उसको पढ़ना शुरू किया। और पढ़ते पढ़ते अब ये स्थिति हो गई है कि उस वाणी को हमने कोई जैसे पाठ करते, कोई मेहर सागर का पाठ करता है, भागवत का पाठ करता है, गायत्री मंत्र का पाठ करता है, कोई सत्यनारायण की कथा करवाता है, तो अलग अलग बहाने से दुनिया के लोग क्या करते हैं, जब भी उनको माया की कोई भी तकलीफ आ जाती, दुख आ जाता, पीड़ा आ जाती है, तो उसे दूर करने के लिए इस वाणी का वो पाठ करते हैं और उसमें से निवृत्त होने के लिए अपने आराध्य को बोलते हैं। तो हमने भी वाणी को कहीं ना कहीं उसी रूप में मान लिया है। तो जैसे ही हमने वाणी को पढ़ना शुरू किया, तो जैसे दुनिया के लोग देवी देवताओं को मानते हैं, भगवान को मानते हैं, अपने आराध्य की पूजा करते हैं दुनिया के दुखों से दूर होने के लिए, उससे ऊपर उठने के लिए, वैसे ही हमने क्या करना शुरू कर दिया, वाणी के पाठ करना शुरू कर दिया। जो वाणी कहती है कि जब साहेब संकुल होवी दुख होवे तिन, ना तो इस दुनिया में मांग कर दुख ना लिया किन। कि जब हमारे साहेब, हमारे खाविंद, हमारे आत्मा के प्रियतम हम पे प्रसन्न होते हैं, तब हमें इस माया में दुख मिलता है।
इंद्रावती जी ने तो यहाँ तक बोल दिया कि लाख बेर सिर दीजिए तो भी सरभर ना आवे था कि धनिया आपकी मेहर से मुझे जो इस ब्रह्मांड में दुख मिला है, क्योंकि इंद्रावती जी की आत्म को हमें पता है कि वो जीव जिस राज्य के तन में बैठा था, मरु राजा का जीव, उस बीतक में हम सब जानते हैं कि कैसे कैसे उनकी जागृति हुई। बारह साल की उम्र में वो गए देवचंद्र जी के पास, थोड़ा समय उन्होंने उनके पास साथ में गुजारा, उसके बाद उनको भेज दिया गया अरब। अरब से वापिस आए तो कारज कारण कुछ ऐसा बना कि प्रणाम स्वीकार नहीं करा। फिर से तो नौ साल का विरोध वियोग होने के बाद बाईस दिन का सिर्फ मिलन होता है अपने सदगुरु महाराज से, और उसके बाद उनका धाम गमन हो जाता है। अब राज्य उनके धाम हृदय में आकर युगल स्वरूप विराजमान हो जाते, लेकिन उस रूह को तो नहीं पता, वो तड़प रही है अपने प्रीतम से मिलने के लिए, सदगुरु से मिलने के लिए। और उस बीच में बिहारी जी महाराज गादी पर विराजमान हो जाते हैं। कैसे उनको अपनी फूलबाई पत्नी का भी त्याग करना पड़ता है। और फिर ये कम था तो बिहारी जी ने जब कंप्लेन कर दी वहाँ के राजा से, तो मिहिराज जी को जेल में जाना पड़ा, और एक दो महीने के लिए नहीं, एक साल के लिए, कुछ भी गलती ना होते हुए। और उनके अंदर जीव कौन सा था? मरु राजा का जीव था, जो हिमालय का तपस्वी जीव था। तो उसके तो कोई पूर्व कर्म ही नहीं थे, तभी तो युगल स्वरूप ने उनके धाम हृदय में विराजमान होकर इतनी बड़ी लीला कर दी और ऐसी शोभा दे दी उनको कि अक्षरातीत करके सब उनको पूजेंगे, और वो भी इस ब्रह्मांड में नहीं, योग माया के ब्रह्मांड में अनंत काल तक। और दुनिया के सारे लोग जो बीस में कायम होंगे वो पहली बहिस में अखंड हुए मिहिराज जी के जीव को, मरु राजा के जीव को राज्य के रूप में, और देवचंद्र जी के अंदर जो जीव है उनको श्यामा जी के रूप में विराजमान करके उन्हीं को युगल स्वरूप मानकर, उन्हीं केवल उसी केवल ब्रह्म को परम धाम मानकर उनकी आराधना करेंगे ना अनंत काल तक। इतनी बड़ी शोभा उस जीव को मिली, और उस मंजिल पर ले जाने के लिए उस जीव को क्या करना पड़ा? विरह, विरह ही वो आंधी थी ना, और उन्होंने उनको दुख से ही तो गुजरना पड़ा। अगर हम देवचंद्र जी का देखें तो उनको भी तो दुख कहीं ना कहीं मिल रहा है। और हम सुंदर साथ वो भी तक हर साल करते हुए भी क्या करते हैं, जब भी थोड़ा सा माया का कष्ट आया तो मेहर सागर का पार करते हैं। और मेहर सागर का पाठ जो कर रहे हैं ना, उसमें ही लिखा हुआ है कि ये दुख सुख को स्वाद देसी, ये दुख जो है वो हमें सुख का स्वाद देगा। और फिर भी हम दुख को क्या कर रहे हैं, दूर कर रहे हैं, जो राज्य के प्रसन्न होने से हमें मिल रहा है, अक्षरातीत धनी की मेहर से इस ब्रह्मांड में हमें दुख मिल रहा है, जो हमें याद दिला रहा है हमारे घर की, निज सुख की, और जो हमें पहचान कर रहा है, करवा रहा है कि ये माया क्या है, ये माया तो दुख निधान जी है ना। और राज्य क्या है, हम बोलते हैं ना आरती करते, सुख को निधान जय जय सुख को निधान, वो तो सुख के दातार हैं। तो और हम क्या करते हैं उस वाणी को लेकर, यहाँ पे राज्य वो ही बता रहे कि तारतम रस वाणी कर पिलाइए जाको। हमें चाहिए था कि इतना चर्चा सत्संग सुन के इतना कुछ जीवन में उतारे उस वचनों को, लेकिन हमें तो ये पता ही नहीं है कि वाणी है क्या। हमने तो बस, जैसे मैंने पहले भी बताया कि जैसे भागवत का पाठ करते हैं, सत्यनारायण का पाठ करते हैं या देवी देवताओं की आराधना करते हैं, कोई ना कोई मंत्र जपते हैं कि दुनिया के दुख दूर हो जाए, हम भी तो वही करते हैं कहीं ना कहीं। वास्तव में तो राज्य ने हमें यहाँ पे हम क्यों आए थे? प्रेम नाम दुनिया में ने ब्रह्म सृष्टि लाई। हम सबको इस ब्रह्मांड में प्रेम की राह दिखाने आए थे। जो नवधा से न्यारो कहो चौदह भुवन में नहीं, जो नवधा प्रकार की भक्ति से नहीं प्राप्त करा जा सकता जिस पर ब्रह्म परमात्मा को, उसकी आह्लादिनी शक्तियां हम इस ब्रह्मांड में आई थी कि दुनिया को राह दिखाती। और वो राह दिखाने के लिए हमारे साथ धनी किस रूप में है? एक तो वाणी के रूप में साक्षात हमारे, हमारा बल बने हुए हैं, और वो ही यहाँ पर बोल रहे हैं राज जी कि ल्याए पीयू वतन थे बल माया जानी। वाणी कहाँ से आई है और क्या है वो सबसे पहले तो हमें समझना पड़ेगा ना। ये दुखों के निवारण के लिए नहीं है, ये परम धाम के सुख में डूबने के लिए वाणी और कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर राजी ये बोल रहे हैं कि ल्याए पीयू वतन थे बल माया जानी, तो वाणी क्या होगी? अगर परम धाम से आई है ये वाणी और हमारे धनी लेकर आए हैं, तो परम धाम में तो प्रेम के अलावा कुछ है ही नहीं। है कुछ प्रेम के अलावा? परम धाम के कण कण में राज्य का दिल ही लीला कर रहा है और प्रेम के अलावा कुछ है ही नहीं, तो वाणी के शब्द शब्द में क्या है? राज्य का प्रेम ही तो है। अगर राज्य का प्रेम वाणी के शब्द शब्द में है और वाणी कह भी रही है कि धनी बोल रहे हैं कि इसका हर एक शब्द अक्षरातीत के हृदय से अपनी रूह के लिए बोला गया है, तो ये मिथ्या तो नहीं हो सकता। हर एक शब्द इसका परम सत्य है, जैसे राज्य सत्य है। हर एक शब्द इसका चेतन है, जैसे राज्य चेतन है। और हर एक शब्द में वो ही आनंद, वो ही प्रेम की जमुना जल लीला कर रही है जो रूह के हृदय में कर रही है और जो परम धाम में प्रवाहित हो रही है। जब हम चितवनी करते हैं तो हमें कहा जाता है ना, सबसे पहले जमुना जी में नहाना है। जमुना जी में नहाने का मतलब क्या है? पहले तो हमें बोल दिया पाक ना हो ये इन पानी है, है ना। अगर हम यहाँ के पानी से नहाते हैं तो हमारा शरीर ही सिर्फ शुद्ध होता है। हाँ, थोड़ी बहुत सात्विकता आती है, लेकिन उससे हमारे विकार तो नहीं जाते, हमारे पाप तो नहीं धुल जाते ना। किसी का हम कत्ल कर दे और उसके बाद नहा ले तो वो हत्या तो नहीं चली जाएगी उससे। हाँ, हम ये मानते हैं कि गंगा जी में जाके पापों की मुक्ति मिल जाएगी, लेकिन इसमें भी कहीं ना कहीं हमारी गलत फहमी है। अगर नदी में नहाने से ही मुक्ति मिल जाती तो उसमें जो जल के जीव रह रहे हैं उनको तो मुक्ति मिल जानी चाहिए थी ना। तो वास्तव में कौन से जल में नहा के हमें मुक्ति मिलेगी? कौन से जल में नहा के, कौन सी जमुना जी में नहाने के लिए हमें बोला जाता है? जमुना जी और कुछ भी नहीं है, लेकिन युगल स्वरूप हमारे जो राज श्यामा जी है उनके दिल से बहता हुआ प्रेम और आनंद का जो रस है वो ही जमुना जी है।
और अगर वो रस जमुना जी है तो वाणी भी तो राज्य कहलवा रहा है ना इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर। यहाँ पर भी बोल रहे कि ले आए पीयू वतन थे बल माया जानी, है ना। तो जब राज्य कहलवा रहे हैं और ये भी बोला जा रहा है कि ये रसना श्यामा जी की पिलावत रस रब का, कि हमारे श्यामा जी की रसना है जो राज्य के दिल का रस पिला रही है हमें। तो यही तो जमुना जी हो गई हमारे लिए। तो हम जब तक इस जमुना जी में नहीं नहाएंगे तब तक वो जमुना जी में नहाकर हम कहाँ जाएंगे। जैसे कल हमने स्वामी जी की चर्चा सुनी, उन्होंने बताया कि चौपाई थी सिंगार ग्रंथ की, सिंगार किया सब दुल्हे वस्त्र और भूखन, अब बखत हुआ देखन का, देखो खोल रो के नैन अंदर। और उन्होंने बताया कि सिंगार कैसे करना है और किसका करके दिल में बैठाना है। तो एक तो सिंगार है राज्य का सिंगार और दूसरा है राज्य का सिंगार देखने के लिए रूह को पहले सिंगार सजना पड़ेगा। रूह का सिंगार कैसे होगा? सबसे पहले तो हमें तन को साधना पड़ेगा, मन को साधना पड़ेगा, फिर जीव को साधना पड़ेगा और उसके बाद हमारी आत्मा का सिंगार होगा। तन को साधना है, उसको शांत करके देहाभास से परे होके कि मैं ये शरीर नहीं हूँ, मैं कौन हूँ? उस परब्रह्मधनी की आह्लादिनी शक्ति हूँ। क्यों हम अपने आप को शक्ति कह रहे हैं? कि जिस प्रकार से शक्तिमान कोई होता है, उससे अगर उसकी शक्तियां छीन ली जाए तो वो शक्तिमान नहीं कहलाएगा। शक्तिमान वो तभी तक कहला रहा है जब तक उसमें शक्ति है। सूरज है, अगर उससे उसकी किरणें अलग कर दी जाए तो उसकी धूप हम तक नहीं पहुंचेगी, उसका प्रकाश हम तक नहीं पहुंचेगा, तो फिर वो सूरज कहलाएगा। सूरज का अस्तित्व ही हम इसलिए जानते हैं क्योंकि उसमें प्रकाश है, उसकी किरणों में, किरणों के माध्यम से वो हमारे तक पहुंचता है। तो उसी प्रकार से उस सर्वशक्तिमान की आह्लादिनी शक्ति है हम। और अगर वो सच्चिदानंद परब्रह्म परमात्मा है, सर्वशक्तिमान है, सकल गुण निदान है, सारे गुण उसके दिल में लीला कर रहे हैं। हम बोलते हैं ना कि उनसे ज़्यादा सुंदर तो कोई है ही नहीं। तो अगर वो इतने सुंदर है लेकिन उस सौंदर्य को कोई देखने वाला ही ना हो तो उस सौंदर्य का कोई अर्थ है? वाणी कहती है कि वो इतना मीठा बोलते हैं कि जाको नाम ही रसना, जिसका नाम ही रसना है, रस से भरी हुई है।
जाको नामे रसना होसी कैसी मीठी हक। वो राज्य की वाणी कैसी मीठी होगी, क्योंकि जिनकी जैसी बुजुर्गी जुबा होते है तिन माफक, जिसकी जितनी बुजुर्गी होती है, महानता होती है, जो जितना महान होता है उसकी वाणी उतनी ही विनम्रता लिए हुए और प्रेम भरी होती है। तो हमारे प्रियतम जिनसे उत्तम कोई है ही नहीं, वो उत्तम पुरुष अक्षरातीत है, सर्वशक्तिमान सकल गुण निधान है, उनसे परे तो कोई है ही नहीं, तो उनकी वाणी कितनी मीठी होगी। अब जब वो इतनी मीठी वाणी है उनकी, लेकिन अगर सोचे कि अगर हम ही ना हो उसे सुनने के लिए तो वो वाणी का कोई औचित्य है? वो रोम रोम में सुगंधी लिए हुए हैं, लेकिन उस सुगंधी को, को का आनंद लेने वाली अगर रूह ही ना हो तो उसका कोई मतलब रहेगा? तो राज्य का जो कुछ भी गुण है, जो कुछ भी उनके दिल में अनंत सागर लीला कर रहे हैं, उसका आनंद, उसका अस्तित्व, उसका पान करने वाली अगर रूहें ना हो, श्यामा जी ना हो, तो उनकी सर्वशक्तिमानता, उनके सर्व गुण निधान होने पर भी कोई भी उसका अर्थ नहीं सरेगा। राज्य अपने आप में पूर्ण है, लेकिन लीला रूप में वो अनंत रूप में दृष्टिगोचर हो रहे हैं। श्यामा जी के रूप में, सखियों के रूप में, परमधाम के पच्चीस पक्षों के रूप में, खूब खुशहाली के रूप में, जमुना जी के रूप में, क्योंकि लीला करने के लिए अनंत रूप धारण किए हुए हैं वो। नहीं तो चेतन है, इतने प्रेम और आनंद से भरपूर है, जब लीला ही नहीं करेंगे तो? जैसे सागर है, उसकी लहरें हैं, तभी तो उसकी शोभा है। अगर वो लहरें ही समाप्त हो जाए और स्थिर हो जाए तो? तो राज्य का अस्तित्व हमसे है, इसलिए हमें उन्होंने क्या कहा गया, कहा है? रूह। रूह का मतलब क्या है कि अगर मैं यहाँ पे बैठी हूँ, मेरे अंदर से रूह निकल जाए तो ना मैं बोल पाऊंगी, ना सुन पाऊंगी, ना कोई भी लीला कर पाऊंगी, मेरे शरीर को जला दिया जाएगा। तो मेरे शरीर का अस्तित्व किससे है? रूह से है। तो ये तो हो गई राज्य के हम क्या है उसकी बात ना, लेकिन हम क्या है, रा, राज्य हमारे लिए क्या है? उन्हें भी तो हम Prannath कहते हैं। अगर वो हमें कहते हैं कि तुम सब रूहें मेरे तन हो, अगर हम उनके तन हैं, राज्य भी तो हमारे Prannath है, हमारा सर्वस्व उन्हीं से तो है। जैसे वाणी में कहा गया है कि हक को काम और कछु नहीं, देवे रूहों लाड लज्जत। राज्य का एक ही काम है, वो सर्वशक्तिमान की सारी शक्तियां, वो प्रेम के सागर का सारा प्रेम, वो अनंत सौंदर्य के सागर के सारा सौंदर्य, वो माधुर्यता के सागर की सारी माधुर्यता, वो कोमलता, जो कुछ भी गुण है उनमें, वो सारे किसके लिए है? हमारे लिए है, उनकी रूहों के लिए है।
और धनी, अगर हम हमारे लिए हैं राज्य के सारे गुण और सब कुछ, तो हमारा क्या उत्तरदायित्व बनता है कि हमारा भी रोम रोम सिर्फ और सिर्फ उस राज्य का बन जाए। और परमधाम में रूहों का काम यही है। आठों जाम चौसठ घड़ी उसको रूह को इश्क के अलावा कुछ काम ही नहीं है। राज्य को अपने पर दिल लुटाते रहते हैं, हमें आनंद देते रहते हैं, और हमारा काम है उस आनंद में डूबे रहना, उसी प्रेम का की लीला में मग्न रहना। तो ये परस्पर है। राज्य हमारे Prannath है और हम उनकी प्राणेश्वरी है, वो हमारे दिल है और हम उनके दिल है। इसलिए राज्य वाणी में क्या कहते हैं, रहना सकूं मैं रूहों बिना। राज्य हमारे बिना नहीं रह सकते हैं, और रूहें रह ना सके मुझ बिन, और हम भी नहीं रह सकते उनके बगैर। अभी इस ब्रह्मांड में हम आ जाइए तो परम धाम की बात है, यहाँ पे भी राज्य हमारे बगैर नहीं रह सकते, क्योंकि वो तो नहीं भूले ना हमें हमसे अपना प्यार छोड़ा, ना ही अपना लाड़ करना छोड़ा। उनका प्यार तो अब भी वही है, और इसीलिए तो वो आए हैं ना। और क्या कहते हैं, हम आए हैं इतने काम, ब्रह्म सृष्टि लेने कर धाम। यहाँ पर राज्य क्यों आए हैं? अपनी ब्रह्मात्माओं को लेने के लिए आए, वो रह नहीं सकते हमारे बगैर। इसीलिए हम सो आगू आए श्री राज, हमको खेल दिखावन काज, हम सो आगू आए श्री राज। हमें खेल दिखाने के लिए हमारे से पहले तो राज्य आ गए साक्षात। और सिर्फ आए नहीं है, अगर कोई राजा है उसकी रानी को वो कहाँ कहीं भेजता है कोई ऐसी जगह में जहाँ पूर्ण रूप से सुख सुविधा ना हो, तो वो पूरा प्रयास करेगा कि जो राजसी सुख उसे वहाँ मिल रहे हैं राज दरबार में, उसे वो स्थान पर भी मिले। सबसे पहले वो जाएगा, उस स्थान का ब्यौरा करेगा, उसको अपनी रानी के अनुकूल बनाएगा, वहाँ पे सारे सैन्यों को तैयार करेगा, सब लोगों को समझाएगा कि कौन आ रहा है यहाँ पे। तो हमारे धनी ने भी तो यही करा, इस ब्रह्मांड में आकर सबसे भविष्यवाणियाँ करवा दी कि मेरी रूहें आ रही हैं। भगवान श्री कृष्ण ने बोल दिया अर्जुन को कि वो प्रधान पुरुष जो है वो तो अन्य है और वो कलयुग में आएगा। अभाविनो भविष्यन्ति मुन्यो ब्रह्म रूपिणा उत्पन्नाय कलो युगे, वो कलयुग में उत्पन्न होंगी वो ब्रह्मात्माएं। माहेश्वर तंत्र में महादेव जी ने पार्वती जी को बोला, विंध्याचल पर्वत के ऊपर सुंदर धाम सुहाएगा। और ऐसी तो कई भविष्यवाणियां करी हुई है हमारे धनी ने अलग अलग धर्म ग्रंथों में, कुरान में भी लिखवाया है।
और हमें सबको बता दिया कि ब्रह्मात्माएं आने वाली है, आप लोग संभल जाना। और क्या बोल रहे हैं बताए, वाणी में भी कहा गया है ना कि चरण रज ब्रह्म सृष्टि की खोज थके तय गुण, कई विध करी तपस्या यों कहवत Veda वचन। Veda के वचन भी बोल रहे हैं कि हमारी चरण रज के लिए त्रय गुण भी तरसते हैं, और हम इस ब्रह्मांड में आकर क्या कर रहे हैं, हम उनकी चरण रज के पीछे भाग रहे हैं, माया के सुखों के पीछे भाग रहे हैं। और राज्य ने इतना ही नहीं करा, भविष्यवाणियां करवाई और इस ब्रह्मांड को हमारे अनुकूल बनाने के लिए, हमारा बल बनाने के लिए, क्योंकि माया, जिस माया में हम आ रहे हैं ना, उस माया के तो बहुत सारे हथियार हैं। राज्य को तो पता है कैसी माया में हम आ रहे हैं, हमें नहीं पता था ना, लेकिन धनी को तो सब पता था। और वाणी में लिखा हुआ है ना पहले प्रकरण में, हम ये भी तो सोचे ना कि वाणी का अवतरण हुआ रास से, और रास के पहले प्रकरण में ही राज्य ने हमें बता दिया कि रूहों हवे पहला मोजल नहीं बात कहूँ बात। दुनिया को तो समझा दिया, हमें सबसे पहले बता दिया कि रूहों अब सबसे पहले मोजल जिसमें जा रही ना उसकी बात बता रहा हूँ आपको। हवे पहला मोजल नहीं कहूँ तेता दुख रूपी दिन रात। आप जिस माया में आए हो ना, दिन और रात दुख रूपी है यहाँ पर। तेता पीड़े दुष्ट अने साध, और इसमें से कोई बाहर नहीं जा सका इस दुख में से, चाहे वो दुष्ट हो, पापी से पापी हो, या अपने आप को साधु महात्मा कहलाता हो, इस माया ने सबको डबोच के रखा हुआ है। नहीं अधखिन्नी समाध, और यहाँ किसी को भी आधे क्षण के लिए भी शांति प्राप्त नहीं होती है। इस माया में हम आए हैं, और उस माया से परे जाने के लिए राज्य ने हमें, और माया के हथियार कौन कौन से हैं? एहना आउद, आउद कहते हैं हथियार को, एहना आउद अमृत रूप रस छल बल वल अकल अगिन कुटिल ने कोमल चंचल चतुर चपल, ये सारे माया के हथियार हैं। तो राज्य हमें निहत्ता भेज देंगे, हमारे लिए भी वो हथियार लेकर आए। कौन सा हथियार लेकर आए हैं? राज्य वाणी के द्वारा हमें तैयार करते हैं। हमारा हथियार है प्रेम ही है वो, प्रेम सेना है अति बड़ी, जब मूल आउद ले चली, सो रहे न काहू की पकड़ी, या सो सके ना कोई लरी। लेकिन वो प्रेम कब आएगा, कैसे आएगा? तो यही राज्य इस वाणी में बोल रहे हैं कि जो जीव नींद छोड़े नहीं, जब तक हमारा जीव इस निद्रा रूपी माया को, अज्ञानता को सत्य समझ रहा है, उसे पीठ नहीं दे रहा है, तब तक हमें क्या करना है? पिलाइए वाणी। वाणी के पाठ नहीं करने हैं और ना ही सिर्फ उसे सुनना है। हमें क्या करना है? पिलाइए वाणी, उसको पिलाना है। पिलाने का मतलब क्या होता है? पिलाने का अर्थ होता है कि जैसे हमें कोई असाध्य रोग हुआ है और हमें कोई आकर बोलता है कि अरे इस रोग का तो आप आप इतने समय से इससे पीड़ित क्यों हो रहे हो, आपने मुझे पहले बता दिया होता, फलानी जगह पे फलाना डॉक्टर बहुत अच्छा है, वो इसी रोग का उपचार करने वाला है, इसी का स्पेशलिस्ट है और आपको कुछ ही दिनों में सही कर देगा। हम हमको विश्वास आ गया, हम चले गए उस डॉक्टर के पास और वो दवाई लेकर आ भी गए हम। उस दवाई को हमने क्या कर लिया, मंदिर में रखा हुआ है, ठीक है, बहुत अच्छे से उसकी आरती उतारते हैं। हमें लग रहा है ना कहीं दवाई बहुत अच्छे डॉक्टर के पास से आई है और बहुत अच्छी, बहुत संभाल के रखी हुई है। और सुबह दोपहर शाम हम वो प्रिस्क्रिप्शन को भी पढ़ रहे हैं जो डॉक्टर ने दिया हुआ है कि इसमें ये ये इंग्रेडिएंट्स है, इस इस चीज़ों से ये दवाई बनी हुई है और इससे ये ये रोग ऐसे ऐसे सही हो जाता है। और कुछ दिनों के बाद हम जाते हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर को बोलते हैं कि डॉक्टर साहब फ़र्क नहीं पड़ रहा है, दवाई का असर नहीं हो रहा है। तो डॉक्टर बोलेंगे कि अच्छा आप, मैंने जो आपको प्रिस्क्रिप्शन दिया है उसके अनुसार आप पढ़ उसको लेते हो दवाई? तो बोलेंगे हाँ वो मैं प्रिस्क्रिप्शन तो रोज़ पढ़ता हूँ कि ये दवाई इस इस रोग के लिए है, उसमें ये ये इंग्रेडिएंट्स है, लेकिन मैं पीता नहीं हूँ उसको। तो क्या कर रहे हो? तो बोल रहे मैंने इस मंदिर में सजा के रखा हुआ है उस दवाई को और उससे मैं आरती उतारता हूँ, रोज़ भोग लगाता हूँ, है ना। तो वो दवाई की असर होगी, उसको पीना पड़ेगा ना। तो राज्य भी लाए हैं, क्या बोलते हैं इसके अगली चौपाई में राज्य, तारतम रस बानी कर पिलाइए जाको, जहर चढ़िया होए जिमी का सुख होए वाको। जो ये भाव सागर का रोग हमें लगा हुआ है ना, जो निद्रा माया की अज्ञानता हमें लगी हुई है, जिससे कोई भी, जैसे अभी हमने सुना ना कि कोई भी नहीं छूटा है इससे, जो त्रैगुण है ना वो भी इसमें पड़े हुए हैं कि ब्रह्मांड के जो धनी कहाते हैं वो भी इस फंद से नहीं छूटे हुए हैं। और वो त्रैगुण हमारी ब्रह्म सृष्टियों की चरण रज को खोजते हैं। क्यों खोजते हैं? क्योंकि उनको पता है कि जब ब्रह्मात्माएं आएगी अट्ठाईसवें कलयुग में, तब उसके साथ अक्षरातीत धनी अपनी ज्ञान को लेकर आएंगे उन रूहों को जगाने के लिए। और उस ज्ञान को जब हम आत्मसात करेंगे, जीवन में उतारेंगे, तो हमें अखंड मोक्ष की प्राप्ति होगी, जो आज दिन तक इस ब्रह्मांड में किसी को भी प्राप्त नहीं हुई है। वो सहजता से प्राप्त हो जाएगी। उसको वाणी में कैसे कहा गया है, निज नाम सोई जाहिर हुआ। वो धाम, वो स्वरूप और वो लीला अक्षरातीत प्रियतम परब्रह्म की, जो आज दिन तक इस ब्रह्मांड में किसी ने नहीं कही, क्योंकि इस ब्रह्मांड में जितना भी ज्ञान था वो अक्षर ब्रह्म के मन के अव्याकृत ब्रह्म से जो ज्ञान की धारा बहती उसी से आया था। और एते दिन ब्रह्मांड में होती बुद्ध सुपन, और वो स्वप्न की बुद्धि थी। वो स्वप्न की बुद्धि से स्वप्न का ज्ञान लेकर कभी हम पार नहीं जा सकते हैं, स्वप्न से परे नहीं जा सकते हैं। तो जागृत होने के लिए तो जागृत बुद्धि चाहिए, जागृत का ज्ञान चाहिए, वो शब्द चाहिए, तो वो कैसे आएंगे हमारे पास?
तो धनी लेकर आएंगे। और ये सबको पता था, इसीलिए इस कलयुग की राह देख रहे थे। तभी मरु राजा का जीव तड़प रहा था, है ना। सत्य ना छोड़े कई दुख सहे, सो भी याद इनके कारण। अगर राजा हरिश्चंद्र जैसे तपस्वी जीव हो गए जिन्होंने कितना भी कष्ट सहन करने पर सत्य नहीं छोड़ा, तो वो भी इस दिन के कारण। और इस वाणी के लिए कईयों ने तो करवत पर अपने तिल तिल दिल कटाए, किसी ने भैरव से झाँप खाई, कईयों कई ने तो अपना शरीर हेम में गला लिया, हिमालय में गला दिया, और कईयों ने अपना शरीर आग में जला दिया। और वो वाणी हमें घर बैठे बैठे यूट्यूब के माध्यम से इस कोरोना के समय में भी प्रतिदिन मिल रही है किसी ना किसी रूप में। क्यों? किन एक बूंद न पाइया रसना भी वचन। इस वाणी की एक बूंद भी किसी को आज दिन तक प्राप्त नहीं हुई थी और हमें घर बैठे प्राप्त हो रही है। और इस वाणी को लेकर हमें पता नहीं है ना इसका करना क्या है। जैसे कोई एक बहुत गरीब व्यक्ति है, इसे कोहिनूर हीरा मिल जाए तो वो क्या करे, उसको पता नहीं चलता, तो वो अपने जो ट्रक या ट्रैक्टर कुछ होता है उसमें आगे लगा देगा कि हेडलाइट की तरह काम करेगा, क्योंकि उसको पता ही नहीं उसे क्या मिला है। तो उसी तरह से हम सुनते तो आ रहे, लेकिन उस ज्ञान से करना क्या है वो हमें पता ही नहीं है। सबसे पहले तो हमने दवाई को खोला ही नहीं। अब राज्य की मेहर से जब हम खोल रहे हैं तो उसे इतना पढ़ रहे कि दुख दूर करने के लिए हम उसे बोल रहे हैं। राज्य ने पहले ही चौपाई में बोल दिया है वाणी की कि यहाँ ये दुख से परे होने की बात ही नहीं, जब दुख रूपी ही है यहाँ पे दिन रात, कोई छूट ही नहीं सका तो, और इस दुख से चलो शायद हम दूर भी हो जाए कि हमें वरदान मिल जाए कि महाप्रलय तक हमें दुख नहीं आएगा, फिर भी मौत तो आएगी, महाप्रलय के बाद तो हम समाप्त हो जाएंगे, फिर से आवागमन के चक्कर में क्या करेंगे इस दुख को निवारण करके। तभी इंद्रावती जी की आत्म बोल रही है कि ये दुख जो है उसका कोई मोल नहीं किया जा सकता, जो मेरे धनी ने मेहर करके दिया हुआ है। तो अब कभी भी दुख आए तो हमें कभी मेहर सागर का पाठ नहीं करना। जब वाणी बोल रही है हमें कि दुख तो हमारो आहार है, औरन को दुख खाए, है ना, फिर उस दुख को तो हमें मांगना है। इंद्रावती बोल रही है कि धनी मैं तो चाह्या सुख को, पर धनी की मुझ पर मेहर, ताथे दुख फेर फेर दिया, अब सुख लागत है जहर। कि धनी मैं तो सुख को चाह रही थी इस माया में आकर, जैसे पूरी दुनिया चाहती, जैसे अब भी हम हम अभी भी यही चाहते हैं ना कि दुख ना हो, मेहर सागर के पाठ करो, विरह के पाठ करो, पारायण करो। और यहाँ तक नहीं, अब तो हमने वाणी को इतना वो कर लिया कि हम भागवत के भी पाठ करने लग गए हैं।
अभी भी हमें वाणी को, ये वाणी निज नाम सोई जाहिर हुआ जाकि सब दुनी राह देखत। इस वाणी में जो पहचान दी हुई है, जो ज्ञान दिया हुआ है, हमारे धनी के स्वरूप की पहचान, धाम की लीला की पहचान, जो अक्षर ब्रह्म को धनी का सतंग है, उसको भी पता नहीं है कि अक्षरातीत के माहौल में प्रेम इशक बरतत, सो सुध अक्षर को नहीं पिया किन विध केली करत। वो ये वाणी हमें यहाँ बैठे बैठे मिल रही है, वो रस पिला रही है और हम उसे दुनिया तक नहीं पहुंचा रहे। इस, इसकी तो दुनिया राह देख रही थी। और अगर हम नहीं इसे जीवन में उतारेंगे, इसे आत्मसात नहीं करेंगे, इसको पिएंगे नहीं, तो ना हमारा रोग जाने वाला है, ना दुनिया को हम अखंड कर पाएंगे। और कल को दुनिया हमें पूछेगी कि चलो हमारे पास तो ज्ञान नहीं था तो हम भूले रहे, आपके पास तो वो ज्ञान था, आपको तो अवसर मिला था कि आप उसको आत्मसात करते, आप अपनी आत्मा को जागृत करते और हम में भी एक ज्ञान को बांटते, ताकि हम भी इस दुख से परे उस प्रेम के सागर, उस आनंद के सागर सच्चिदानंद परब्रह्म परमात्मा का ध्यान कर उनको हम रिझा लेते। और यहाँ बैठे बैठे ही इथी बैठे घर जागे धाम, वहाँ का सुख ले लेते। तब हम क्या जवाब देंगे उनको? तो हमें चाहिए कि जो भी सत्संग, जो भी ज्ञान हमें मिल रहा है, उसे जीवन में उतारे, उसे पीना है। एक एक वचन को अक्षरातीत धनी का हुक्म समझकर उसको सिरोधार्य करना है। और जैसे जैसे वाणी के वचनों को हम आत्मसात करेंगे, जैसे जैसे हम वाणी के वचनों पर चलेंगे, वैसे वैसे हम क्या हो, हमें पता चलता जाएगा कि ये वाणी क्या है। ये माया जो है वो तो दुख निदान है और स्वप्न है, और असल की पहचान होती जाएगी। और जैसे स्वामी जी ने कल की चर्चा में कहा था, हमारे तन, हमारा तन स्थिर होना शुरू हो जाएगा, मन जो है वो धनी में लगना शुरू हो जाएगा, क्योंकि वाणी से हमें पहचान हो जाएगी, विवेक हो जाएगा। और हमारा जो जीव है वो जीव भी क्या करेगा, आत्मा का भाव ले लेगा। जो अभी सोच रहा है ना जीव कि मैं ये तन हूँ, और तन को देखते ही क्या हो जाता है, अगर मैं तन हूँ तो ये सब कुछ मेरे रिश्तेदार हैं, मेरा संसार है, मैं जब होती हूँ तभी तो मेरा का चिंतन रहता है ना। और वाणी क्या करेगी, खसम करावे कुर्बानियाँ, आओ मैं मारे किलार। वो हमें इस मैं से, झूठी मैं से परे कर देगी। और स, मैं बिन मैं मरे नहीं, मैं सो मारना मैं, वो अखंड की मैं, धनी की मैं ले लेगी रूह। जैसे मीरा ने मैं ली ना कि मैं गिरिधर की हूँ और मेरो तो गिरिधर गोपाल, उसी तरह से हम भी क्या कहेंगे कि हमारा तो कौन है, सिर्फ और सिर्फ वो धनी है।
कहते तो हम हैं, लेकिन जीवन में उतारना शुरू हो जाएगा। तो जैसे स्वामी जी ने कहा था, तन, मन और फिर जीव। जब ये तीनों सद जाएंगे, जीव आत्मा भाव लेकर खड़ा हो जाएगा, मन धनी की सोच में लग जाएगा, धनी के चरणों में समर्पित हो जाएगा, तो तन अपने आप ही स्थिर होता जाएगा। और इससे क्या होगा, हमारी आत्मा का श्रृंगार होगा। आत्मा क्या करेगी, जीव आत्मा भाव ले लेगा और पर आत्म को आत्म देख सी, तब टलसी उल्टो उल्टो फेर जी। हमारी आत्मा जो है वो पर आत्म का भाव ले लेगी कि मैं कौन हूँ, ये शरीर मेरा नहीं है पंचभौतिक, ये तो अनादिकाल से कितने कब जब से सृष्टि प्रारंभ हुई है हम जन्मते आ रहे हैं, मरते आ रहे हैं, अलग अलग तन धारण करते आ रहे हैं, लेकिन हम कौन हैं, हम ये शरीर नहीं है। हमारा असल शरीर तो उस मूल मिलावे में, उस अक्षरातीत धनी के चरणों में बैठा हुआ है, हम उसी की आह्लादिनी शक्ति है। और हमारे धनी हमारे लिए ये वाणी लेकर आए, हम जगाने के लिए आए हुए हैं। तो हम क्या करेंगे फिर, वो परात्म का भाव लेते ही, रूह को काम और कछु नहीं, एक जाने हक इश्क। रूह तो सिर्फ राज्य के इश्क को चाहती है और उसी को जानती है। और जब वास्तव में हम तब जब हम उस इश्क के लिए तड़पते हो जाएंगे, उस इश्क की मंजिल को प्राप्त करेंगे, तभी हम कहलाएंगे वास्तव में उनकी ब्रह्मात्मा। और जब हम खुद जाग जाएंगे तभी तो सबको जगाएंगे। सारी दुनिया में अभी देखें ना, हम लोग कितने दुखी हो रहे हैं, कभी किसी को कुछ कष्ट, कभी किसी को कुछ कष्ट, क्योंकि वो इसी शरीर को, इसी संसार के रिश्ते नातों को सही समझ रहे हैं, उसी में लीन होते आ रहे हैं और उसी के लिए तड़पते आ रहे हैं। उनको पता ही नहीं कि इस शरीर से परे भी हमारी कोई पहचान है। इस रिश्ते नाते जो हमारे ये शरीर छूटते ही छूट जाएंगे। एक श्लोक में कहा गया है, धनानी भूमो पस्वश्च गोष्ठे भार्या गृहद्वारी जना स्मशाने देह चितायाम। मतलब धन जो है यहाँ का वो इसी धरती पर रह जाएगा जब हमारा शरीर छूटेगा। धनानी भूमो पस्वश्च गोष्ठे, जो पशु रूप संपत्ति हमने इकट्ठी करी हुई है वो सारी यहीं की यहीं रह जाएगी। भार्या गृहद्वारी, अगर हमारे पति पत्नी कोई भी है जो वो सारे कहाँ तक रहेंगे हमारे साथ मरने के बाद? दरवाजे तक, घर के दरवाजे तक, उससे आगे नहीं आएंगे। जना स्मशाने, लोग जो है वो हमें स्मशान तक लेकर जाएंगे इस शरीर को। और देहस चितायाम, और ये जो देह है वो चिता के में जल के हमारा साथ छोड़ देगा। तो वो कौन है जो हमारा साथ नहीं छोड़ेगा? वो परब्रह्म परमात्मा जिसके हम हैं, जो अनादिकाल से हमारे साथ है, जो अनंत काल तक हमारे साथ रहेगा, जिसके लिए हम कहते हैं कि तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। तो वो प्यार का सागर हर पल हर घड़ी हर एक योनि में सृष्टि प्रारंभ की प्रारंभ से लेकर अंत तक हमारे पर अपने प्रेम की, अपने इश्क की वर्षा कर रहा है। अभी भी ये राज्य ही की तो मेहर है कि आप और मैं यहाँ बैठकर इस वाणी का रसास्वादन कर पा रहे हैं। जिस वाणी को लक्ष्मी जी नहीं सुन पाई इक्कीस कल्पांत तप करने के बाद भी, एक वचन भी विष्णु जी नहीं कह पाए। जिस वचन को सुनते ही पार्वती जी को निद्रा आ गई, वो सुन नहीं पाई। उस वाणी को अगर हम सुन पा रहे हैं, हमारा जीव सुन पा रहा है, तो कुछ तो है हमारा, हमारी निस्बत है उस धनी के साथ, हम उसकी हैं, इसीलिए हम ये सुन पा रही हैं। तो हमारा भी तो उत्तरदायित्व है कि हम इस वाणी से औरों के दुखों को दूर करें, उनको इस तन की जो पहचान है उससे परे जो असल पहचान है चेतन जीव की, आत्मा की, उसको करवाए, उस धनी की पहचान करवाए, तभी तो इस ज्ञान की सार्थकता होगी। तो जितनी भी चर्चा सत्संग हमें सुनने के लिए मिल रहा है उसे हम जीवन में उतारेंगे। और एक बात ध्यान में रखने जैसी है कि जैसे हम चर्चा सत्संग सुनते हैं, हमने सुन लिया, हमारी बुद्धि सही है, हमने समझ लिया, ज्ञान दृष्टि से हमने बुद्धि में उतार लिया, तो हम क्या करते हैं, औरों को समझाने के लिए चले जाते हैं। समझाना चाहिए, लेकिन समझाते समय हमें ये भी ध्यान रखना है कि जो हम कह रहे हैं वो हमें खुद भी जीवन में उतारना है, औरों को भी उतरवाना है। जैसे कि गौतम बुद्ध के पास एक बार एक बूढ़ी माँ जाती है कि मेरा बेटा बहुत ज़्यादा गुड़ खाता है, आप भगवान इसे समझाओ कि ये कम गुड़ खाए। तो गौतम बुद्ध ने उस माता को बोलते कि माता आप एक हफ्ते के बाद आइए। माता जब एक हफ्ते के बाद जाती है तो गौतम बुद्ध उस बेटे को बहुत प्यार से अपने पास बिठा के बोलते कि बेटा किसी भी चीज़ की अति नहीं करनी चाहिए, अति गुड़ खाना शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है, और पूरा कुछ प्रेम से समझाते हैं। तो वो माता कहती है कि भगवान ये तो आप उसे एक हफ्ते के पहले भी समझा सकते थे, तो आप अब क्यों समझा रहे हैं? तो गौतम बुद्ध ने बोला कि मैं उस समय समझा सकता था माँ, लेकिन उस समय मैं स्वयं भी गुड़ बहुत खाता था, तो मेरे शब्दों का इस पे कोई असर नहीं होता, इसीलिए ये एक हफ्ते का समय मैंने खुद के लिए मांगा था कि मैं खुद वो गुड़ खाना छोड़ूं और उसके बाद उसको बताऊं, तभी तो उस पे वो शब्दों का असर होगा। उसी तरह से हम भी ये सोचें कि जो भी राज्य की मेहर से हमें समझने को मिल रहा है उसे हम पहले जीवन में उतारें। जैसे कल की चर्चा में स्वामी जी ने बताया कि तन, मन और जीव को साधना है, आत्मा का श्रृंगार करना है, परात्म का श्रृंगार सज के जो मूल स्वरूप है अपने, जाको कहिए परात्म, सो परात्म संग लेके विलस्य संग खसम, उस धनी के साथ विलास करना है, उसकी रोम रोम की शोभा में डूबना है, वो हमें भी करना है और बाकियों को भी करवाना है। और वाणी में क्या बोल रहे हैं राज जी कि तोहे तो सब सुध परी, वाणी के द्वारा राज्य ने हमें सारी सुध दे दी है। तोहे तो सब सुध परी, कहूँ अटके नहीं निर्धार। तुझे तुझे ऐसा ज्ञान मैंने दे दिया इस ब्रह्मांड में कि तू इस ब्रह्मांड में कहीं नहीं अटकेगी, सिर्फ इस ब्रह्मांड में नहीं, योग माया में भी नहीं अटकेगी, और मूल मिलावे में राज्य के हृदय तक पहुंचा देगी ये वाणी। ऐसी वाणी दी हुई है। तोहे तो सब सुध परी, कहूँ अटके नहीं निर्धार, आगे होए सुहागनी, कराओ सबो दीदार। क्या बोल रहे हैं राज्य, हमसे क्या उम्मीद कर रहे हैं? अब तू आगे हो, आगे हो सुहागनी, तू तो मेरी अखंड की सुहागनी है, तेरा अखंड सुहाग हूं मैं, तू मेरे हुक्म से आगे बढ़ और कराओ सबो दीदार। सबको दीदार करवाने की बात बोल रहे वो अक्षरातीत प्रियतम धनी की। और हम क्या कर रहे हैं? और वो दीदार कैसे हो पाएगा? लाओ प्यार करो दीदार, और वो प्यार कैसे आएगा? हके इलम ऐसा दिया हुआ इश्क चौदे तबक, मूल डार पार पात पसरिया नजरो आया सबन। राज्य ने वाणी के रूप में हमें वो इश्क की राह बताई है, उस राह पर हम चलेंगे तो हमें पता चल जाएगा। और वो राह कैसे पता चलेगी? वाणी के द्वारा। वाणी अगर थियोरी है, ज्ञान है, हमें समझाता है कि कैसे धनी प्राप्त होंगे, तो बीतक में हम सब के प्यारे सुंदर साथ जो हैं उन्होंने उस राह पर चल के दिखाया कि कैसे हादी के कदमों पर कदम धर के माया को पीठ दी, कैसे उन्होंने भिक्षा के टुकड़े मांगे, एक दो दिन तक नहीं, आठ महीने तक भीख के टुकड़े मांगकर अपना पेट भरा है। क्या कुछ नहीं कहा होगा जब वो भिक्षा मांगने गए होंगे तब सुंदर साथ को। मुसलमान का इलाका था, क्या नहीं, और वो भी एक दिन नहीं, एक महीना नहीं, दो महीना नहीं, आठ महीने तक। तो सुनाते ही होंगे लोग कि आ जाते पता नहीं कहाँ कहाँ से आठ महीने तक रोज रोज, और फिर भी उनको कोई असर नहीं, वो तो भीख की झोली लेते हैं और इतने खुश से जा, खुशी से जा रहे हैं श्री जी के पास, और श्री जी भी तो उतनी खुशी से उस भीख के टुकड़ों को ग्रहण कर रहे हैं, जैसे छप्पन भोग का स्वाद मिल रहा है उनको उसमें। क्यों? क्योंकि वो देह से परे हो गए थे, उन्होंने तन को, मन को, जीव को साध लिया था। वो तो किस अवस्था में पहुंच गए थे, लागी वाली कछु और ना देखे, पिंड ब्रह्मांड वाको हैरी नहीं। उनको पिंड और ब्रह्मांड दिखता ही नहीं था। तभी तो पन्ना जी में जाकर लालदास जी को जब पूछा गया बंगला जी में कि लालदास हौज कौसर की पाल पोली है या ठोस है, तो यहीं पर ठोक के वो बोल रहे हैं कि पोली है। तो हम भी तो राज्य की वही रूह है, हमारे ऊपर भी तो राज्य की वही मेहर हो रही है। एक माँ के अगर हजार बच्चे हो तो वो उसमें भेदभाव करेगी? उसके लिए सारे एक समान होंगे। तो वो अक्षरातीत धनी अपनी अंगनाओं में भेदभाव करेंगे, उनके लिए तो हम उनके दिल के टुकड़े हैं ना। और एक भी दिल का टुकड़ा अगर उससे जुड़ा नहीं है तो उसको चैन नहीं मिलेगा।
हम तो हमारा क्या उत्तरदायित्व बनता है? जिस प्रकार से अगर बच्चे को भूख लगी हो, छोटा सा बच्चा है और माँ के स्तन में दूध भरा हो, लेकिन दोनों को अलग कर दिया जाए, पर्दा कर दिया गया है बीच में, माँ बच्चे को दूध पिलाने के लिए तरस रही है, बच्चा भूख से उस दूध को पीने के लिए यहाँ वहाँ मुंह मार रहा है, लेकिन बीच में पर्दे का अंतर है। तो जब कोई आके पर्दा हटाएगा तब तो पता चलेगा ना। तो राज्य उसी तरह से अपने दिल में अनंत प्रेम के सागर लेकर, जिस प्रेम भरी नजरों से वो मूल मिलावे में परम धाम में हमें सींचते थे, हमें प्यार करते थे, वो ही दिल लेकर यहाँ पर भी बैठे वाणी के रूप में और हमारे दिल में, दोनों जगह पे। लेकिन अगर ऐसा है ना कि माँ बच्चे को दूध कब पिलाती है? जब बच्चा रोता है तभी तो पिलाती है, तब तक देखती रहती है। तो हमें रोना पड़ेगा ना उस दूध के लिए। लेकिन हम तो किसके लिए रोते हैं? माया के लिए रोते हैं ना। तो जब जैसे जैसे वाणी हम पीते जाएंगे, ये माया की जो नींद चढ़ी हुई है ना, जिसके कारण हम बार बार माया को मांगते हैं, वो छूट जाएगा। राजी वाणी में क्या बोलते हैं? हक इलम के जो आरिफ, जो वास्तव में ज्ञान को समझने वाले होंगे ना राज्य के, वो क्या करेंगे? हक इलम के जो आरिफ मुख नूर जमाल खूबी चाहे, उसकी एक ही इच्छा रह जाएगी कि मेरे प्रियतम का वो मुखारबिंद मुझे दिख जाए। यहाँ की माँ भी जब बच्चा जनती है ना तो उसको देखने के लिए तरस जाती है कि कब उसका चेहरा दिखे मुझे। और उस अक्षरातीत धनी की आह्लादिनी शक्ति, उनका दिल होते हुए भी हम उस सूरत को देखने के लिए नहीं तरस रहे हैं। और वाणी मिलने के बाद भी उस सूरत का रट्टा लगा लेते हैं हम, और दूसरों को सुना के ही हम हमारे आनंद अनुभव करते हैं, गौरव अनुभव करते हैं कि ऐसे हैं हमारे धनी। हम राज्य की एडवर्टाइजमेंट करने के लिए यहाँ पर नहीं आए हुए हैं। हमें खुद देखना है और सबको दिखाना है, उनके दिल तक उतरना है। और वो कैसे हो पाएगा? रोज रोज वाणी को पिलाना है। और वाणी जो कह रही है कि तन, मन, जीव, आत्मा और परात्म, परम धाम में डूबना है, उस धनी का भाव लेकर, उसकी बनकर उसके दिल तक पहुंचना है और फिर उसका हुक्म लेकर आगे हुए सुहागनी करो वो सबो दीदार, सबको दीदार करवाना है, ध्यान से करवाना है, चितवन से करवाना है। और वाणी हमें यही सिखा रही है, वाणी बोलने का कोई अर्थ ही नहीं सरता है अगर हम उसे जीवन में ना उतारें। जैसे दवाई बोतल में रखने से कुछ लाभ नहीं होगा, इस दवाई को गले तक बोलने से कुछ नहीं होगा, उसे जीवन में उतारना पड़ेगा। उस धनी के दिल में हमें बैठना है, हम बैठे हुए ही हैं, हमारे दिल में उसको बैठाना है, हमारे दिल में भी वो बैठा हुआ है, लेकिन जीव के रोम रोम में उसको बसाना है। और वो मंजिल हमें प्राप्त होगी ध्यान से।
जब भी हम ध्यान करें तो ये सोचे, और हम सुंदर साथ से वो भी तो गलती हो रही है, हम ध्यान कैसे कर रहे हैं? जैसे पहले सेवा पूजा करते थे ना, वैसे ही अब हम ध्यान करते हैं। सेवा पूजा हम हमें सुबह दोपहर शाम करनी थी, उसी तरह से हमने कर्मकांड बना दिया है कि जल्दी जल्दी बैठो, राज्य को नक्शे सीख तक देखा, श्यामा जी को नक्शे सीख तक देखा, मूल मिला में नजर घुमाई और वापिस आए। ये थोड़ी ना ध्यान है। अरे मूल मिलावे में बैठना है परातम क्या श्रृंगार करके, और उस युगल स्वरूप के दिल में हमारे लिए जो प्रेम है उसका रसपान करना है, यहाँ बैठ के उसकी मीठी मीठी बातों को सुनना है। रूह नैनो दीदार कर, रूह जुबा हक सो बोल, रूह बातें कानों सुने, यही रूह पट अरश का खोल। कौन सा पर्दा खोलना है हमें? इस रूह के नैनों से उसका दीदार करना है, कानों से उसकी मीठी मधुरी बातों को सुनना है, उनसे बात करनी है। जोलो साहिब सेज न आइया, देखया सुनिया न कही बात, सुख अंग न लियो इन सेज को ताए निर्फल गई जो रात। हमें तो उसको दिल की सेजिया पर बिठाना है, उसको देखना है, सुनना है और बाकियों को भी इसी मंजिल पर लेकर जाना है। तभी तो हमारा इस ब्रह्मांड में आने का फेरा सार्थक होगा। जब इस वाणी को हम हर एक जीव तक पहुंचाएंगे तभी तो उनको अखंड मुक्ति प्राप्त होगी। मुक्त देसी ब्रह्मांड को आए ब्रह्म आत्म सत, हमारे लिए ये उद्घोष किया गया है वाणी में। संसार हमारी प्रतीक्षा कर रहा था, इस ज्ञान की प्रतीक्षा कर रहा था। और जैसे हमने पहले देखा ना कि राज्य परम धाम में लीला नहीं कर सकते हमारे बगैर, उसी तरह से यहाँ पर भी हम उनके तन है ना, तो वो अपने तनों को खड़ा करेगा ही करेगा और कर भी रहा है। लेकिन अगर हम जोलो ना सिर अपने, ये वचन है जागृत जगावत तत्कीन, पर जोलो ना सिर अपने तो लोग क्या करे खास वचन हम जीवन में उतारेंगे नहीं तो क्या कर लेंगे खास वचन। जैसे वो दवाई निरर्थक रह जाती है, हमारा डॉक्टर उत्तम है, दवाई उत्तम है, लेकिन वो हमारा रोग ना मिटा पाएगी, और जब हमारा नहीं मिटा पाएगी तो हम दूसरों का कहाँ से मिटाएंगे। तो हमें अभी हमारी गति को बढ़ाना है। सोचे ना कि जो इंसान मंगल ग्रह तक पहुंच गया है, चांद सितारों का ज्ञान रखने रखा है, कितना उसी में लगता है कि हम बहुत एडवांस हो गए हैं, सब कुछ ज्ञान के जा, जानकार हो गए हैं, लेकिन उसको ये नहीं पता है कि मरने से पहले, मैं मरने के बाद मुझे जाना कहाँ है, मैं कौन हूँ और कहाँ से आया हूँ। दुनिया का तो हमें पता चल गया, लेकिन हमारे अंदर जो बैठा हुआ है उसको हम तन से ही जानते हैं। हम वास्तव में हमारी उससे अलग कोई पहचान ही नहीं है, और ना हम, हम अपना कौन है उसे जानते हैं। और यहीं से तो शुरू होती है हमारी बीतक। देवचंद्र जी क्या बोलते हैं, मैं कौन कहाँ से आया, कहाँ है मेरा भरतार। और देवचंद्र जी को तो जवाब मिल गया श्यामा महारानी को, इंद्रावती जी को भी मिल गया। जो सुंदर साथ ने अपना सब कुछ छोड़ा, हादी के कदमों पर कदम धरे, उनको भी मिल गया। लेकिन क्या हमें मिला? हमें तो उनसे ज़्यादा वाणी मिल रही है। हमें नहीं भीख के टुकड़े मांग के खाने पड़ रहे हैं, ना हमें घर बार छोड़ने की आवश्यकता है। घर बैठे बैठे ही धनी हमें ये वाणी पिला रहे हैं, लेकिन फिर भी उनको यहाँ बैठे बैठे ही हौज कौसर का पता चल रहा है, पुखराज का पता चल रहा है, राज्य के नक्श से सिख तक का सारा कुछ पता चल रहा है, हमें नहीं पता चल रहा है। तो कमी कहाँ है? ना तो ऐसी दारू ले आए रूअल्ला जासो मुर्दा जीवता होए, पर फरामोशी इस हाशिए की उठ ना सके कोई। हम नहीं छोड़ रहे हैं ना, तो हमें याद करना है। जैसे बच्चे की याददाश्त चली जाती है तो वापस उसी समय उसी स्थान पर ले जाया जाता है, बार बार उसी की याद करवा दी जाती है तो याद आ जाता है। उसी प्रकार से राजीव बोल रहे हैं कि ये मूल मिलावा अपना नजर दीजिए इतना, पलक ना पीछे फेरिए जो इश्क उपजत। हम बार बार जब उस मिलावे मूल मिलावे में जाएंगे, हमारी सुरता को ले जाएंगे, बार बार अपने को याद करवाएंगे कि मैं ये शरीर नहीं हूँ, मेरा शरीर तो नूरमयी है, उस धनी के चरणों में बैठा हुआ है, और आत्मा एव परमात्मा, मैं आत्मा ही उस परमात्मा का रूप हूँ और मेरे और उनमें तो कोई अंतर ही नहीं है, हम एक ही है और वही जानने के लिए ही हम इस ब्रह्मांड में आए हैं। मैं हक अरश में जुदा जानती, ल्यावती शब्द में वर्णन, जड़ में सिर ले ढूंढती, ओ आए दिल बिच चेतन। हम परम धाम में राज्य को अलग समझ रहे थे, इसलिए तो हमने इश्क की बातें कर ली कि हमारा इश्क बड़ा, जबकि प्रेम में तो दो होते ही नहीं है। प्रेम गली अति सांकड़ी तामे दो ना समाये, तो हमने अपना अलग अस्तित्व कैसे खड़ा कर लिया था? वही तो गलती हमसे हुई थी, क्योंकि हम नहीं जानते थे ना, रूहें बेनियाज थी बीच बका बारह हजार, हमें पता ही नहीं था कि हम और धनी दो दिख रहे हैं, लेकिन हम दो दिखते हुए भी एक ही है। वो ही हमारे रूप में लीला कर रहा है और हम ही उसके दिल में लीला कर रहे हैं। और यही जानने के लिए हम इस ब्रह्मांड में आए हैं, क्योंकि नमक अगर है, नमक तो सागर के पानी से ही बनता है, और नमक को अगर बोला जाए कि तू सागर की गहराई को नाप ले, तो वो नमक तो उसमें जाकर विलीन हो जाएगा, उसमें हमें स्वाद आएगा नमक का सागर के पानी में से, हर एक बूंद में से, लेकिन वो नमक उसको उसकी गहराई नहीं नाप सकता, क्योंकि वो खुद का अस्तित्व जब खो देता है तभी तो सागर बन पाता है। अब हमें राज्य की मेहर से अवसर मिला है कि हमें सागर की लहरों को देखने का, यहाँ ही बैठे बैठे उसका आनंद लेने का अवसर मिला हुआ है। और यहाँ बैठे बैठे हम देख सकते हैं कि कैसे है हमारी परात्म, कैसा है हमारा धनी और कैसा है हमारा परमधाम। और इस असत जड़ दुख से उस सतचिद आनंद की कंपैरिजन करके, तुलना करके हमें उसका स्वाद आ सकता है। वही स्वाद लेने के लिए हम यहाँ पर आए हैं। तो यहाँ पे राजीव वही कर रहे हैं।
कि जहर चढ़िया जोलो जीव नींद छोड़े नहीं, पिला ये वाणी ल्याए पीयू वतन थे बल माया जानी। हमें इस वाणी को फैलाना है और इससे क्या होगा कि ए जागे सुख अनेक है इत ही अलेख है। इस वाणी से हमारी आत्मा जब जागृत हो जाएगी ना, तो यहाँ बैठे बैठे ही इत ही बैठे घर जागे धाम, पूरन मनोरथ हुए सब काम। तो जागने के बाद अनेक सुख हमें यहाँ पर ही बैठेंगे। सुख हक इश्क के जिनको नहीं सुमार, सो देखन की ठौर इत है जो रूह सो करो विचार। तो सब सुंदर साथ से यही अनुरोध है कि जो भी चर्चा हमें राज्य की मेहर से सुनने को मिल रही है उसे हम आत्मसात करें, उसे पहले जीवन में उतारें और बाकियों को भी ध्यान करने के लिए प्रेरित करें। ध्यान ऐसा नहीं है कि जैसे सेवा पूजा करते थे उस तरह से। ध्यान मतलब हमें अपने राज्य को प्यार से, राज्य के साथ समय बिताना है। और दूसरा हमें करना है ध्यान, हम चौबीसों घंटे तो नहीं कर सकते हैं, तो चौबीसों घंटे हमें रूह के भाव में रहना है, जैसे हमने व्रज में करा था, है ना। उठते बैठते जागते सुपन सोवत जागृत, दम ना छोड़े माशू को जाकी असल हक निस्बत। उस धनी के मैं उसी की अंगना आता हूँ, ना वो मुझसे अलग है ना मैं उससे अलग हूँ। राज श्यामा जी, राज श्यामा जी दिल से निकलना चाहिए। अगर यहाँ के अर्जुन के दिल से कृष्ण कृष्ण की आह निकल सकती है सोते हुए भी, तो रूह रूह के तो रोम रोम से वो आवाज़ आनी चाहिए। ये राज श्यामा जी। और जैसे मीरा को सत्संग करने की आवश्यकता नहीं पड़ती थी, मीराबाई को देख के ही सारे विलीन हो जाते थे उस अवस्था में। और हमें, क्योंकि हम उस अवस्था तक नहीं पहुंचे ना, राज्य की रूह जब बन जाएंगे ना, तो राज्य कहते हैं मेरी सुध दियो औरों को तित चले तुम्हारा हुक्म। जब मेरी सुध दोगे ना सबको, तब तुम्हारे हुक्म के अनुसार मैं चलूँगा, तुम्हारी आज्ञा के अनुसार चलूँगा। परम धाम में भी तो हमारी आज्ञा से चलते हैं वो, क्योंकि आशिक है ना वो, तो आशिक तो अपना सब कुछ माशूक के लिए न्यौछावर कर देता है। तो राज्य ने अपनी आशिकी निभा ली है, अब हमारी बारी है कि हम अपनी आशिकी निभाएं, खुद जाग कर औरों को जगा कर, और वाणी का उद्घोष पूरे ब्रह्मांड में कर कर कि ऐसे है हमारे प्रियतम, और सिर्फ हमारे नहीं है, आप सबके हैं। और राज्य ने ये सबके लिए ये खोल दिया है परम धाम का दरवाज़ा, उनके हृदय का दरवाज़ा। और अगर हम उसको कपड़ों तक सीमित रखेंगे तो कुछ नहीं हो सकता। तो हम अपने रोजिंदा जीवन को उस रूह के जीवन की तरह बनाएं कि रोज़ आँख हमारी बंद हो तो उस राज्य के चरणों में, जब आँख हमारी खुले तो सबसे पहले उस राज्य से बात करें। वाणी जब हम पढ़े तो ये समझ के नहीं कि इसे ये ज्ञान है, हमारे धनी की मीठी मीठी बातें हैं ये हमारे लिए लिखी हुई, हमारे राज्य का प्रेम पत्र है हमारे लिए लिखा हुआ, राज्य परम धाम से लेकर आए हैं, तो इसके शब्द शब्द में इश्क है।
तो उसमें डूबने के लिए उस उस उसको आत्मसात करें। जब उस भाव से बैठेंगे ना तो राज्य भी उसी भाव से मिलेंगे। जैसे श्री जी पन्ना जी में सबको दीदार देते थे ना, देत दीदार सबन को साई जिन्हू जैसा चिन्हा। जो जिस भाव से जाता था, अगर देवचंद्र जी को देखना था तो देवचंद्र जी के रूप में दिखते थे। किसी को ब्रिज वाला स्वरूप प्यारा था तो उस रूप में दिखते थे। किसी को युगल स्वरूप देखने थे तो उस रूप में दिखते थे। तो उसी प्रकार से वाणी भी तो साक्षात देखो खोल वाणी श्री प्राणनाथ। जागृत वचन है। हम जिस भाव से इसमें डूबेंगे ना, उसी भाव को लेकर बाहर आएंगे। जब हम शरीर को लेकर ही घुसेंगे इसमें तो उसी भाव में रहेंगे। और हम अभी वही कर रहे हैं। बुद्धि का विषय नहीं है वाणी, क्योंकि राज्य कभी समझ में नहीं आते हैं, वो दिल में आते हैं। और ये बुद्धि वहाँ नहीं जा सकती है। और हमारी बुद्धि हमें तब मिलेगी जब राज्य देंगे, हम जब उस भाव में भावित हो जाएंगे। अभी तो हमारे पास जागृत बुद्धि और निज बुद्धि का ज्ञान है, लेकिन उसकी बुद्धि कब हमारे पास आएगी? जब हम रूह बन जाएंगे, तभी तो हमें अपनी बुद्धि वापस मिलेगी ना, याददाश्त जो चली गई है। तो उसके लिए बार बार जब भी समय मिले मूल मिलावे में राज्य के साथ बैठना है, वाणी के द्वारा उसकी याद करनी है, औरों को भी करवानी है। और हमारा, अगर हम इस ब्रह्मांड में आए हैं ना, तो सुंदर साथ की सेवा ही हमारे जीवन का परम लक्ष्य होना चाहिए। तन, मन, जीव और धन जो भी हम राज्य के चरणों में समर्पित कर सकते हैं वो करें। और जब हम ऐसा करेंगे तभी तो हम यहाँ पर भी धन्य धन्य होंगे और वहाँ पर भी धन्य धन्य होंगे। तभी हम उस राज्य के सच्चे आशिक कहलाएंगे, तभी हम उनसे नैन मिला पाएंगे। और हमारे ही समान जो सुंदर साथ है, 500 जो मोमिन थे, उन्होंने ये सब करके दिखा दिया है हमें बीतक में। हर साल बीतक करने से कुछ नहीं होगा, बीतक जो कह रही है उस पर चलना पड़ेगा। अपनी मैं को मारकर धनी की अंगना बनकर जागृत होना पड़ेगा और सबको जगाना पड़ेगा। उसी के साथ इस वाणी को विराम देते हुए अब हम चौपाई दोहराएंगे। एही रस तारतम का चढ़िया जहर उतारे, निर्विख काया करे, जीव जागे करारे, जीव जागे करारे।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, सदगुरु महाराज की जय।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। नाम जी प्रणदर सुंदर साथ जी, आज मैं आप सबको जागृति के विषय में कुछ बताने जा रहा हूँ। मेरे टॉपिक है जागृति। सुबह जब सूर्य की किरणें इस धरती पर चमकने लगती है तो संसार के सभी मनुष्य अपने तंद्रा को त्याग संसार के लौकिक कार्य के लिए जगते हैं। सभी मनुष्य यही सोचते हैं कि सुबह का जो कार्य हो रहा है वो जागृत अवस्था में हो रहा है। परंतु महामती जी कहते हैं, जब थे सूरज देखिए लेत अंधेरी घेर, जीव पशु पंखी आदमी सब फिरे या में फिर। अर्थात जब से सूरज उगता है तब से सभी प्राणी के अंदर अजंता के अंधकार फैल जाता है। सभी जीव हो, चाहे पशु पंखी हो, चाहे मनुष्य हो, अपने लौकिक कार्यकलाप कार्यकलाप में क्रियाकलाप में इतना फंस जाते हैं कि कोई भी अंतर्मुखी होकर अपने स्वरूप का चिंतन ही नहीं कर पाते। इस भौतिक जगत से परे हुए बिना आध्यात्मिक तत्व का साक्षात्कार हो ही नहीं सकता। सूर्य के प्रकाश द्वारा बाह्य नेत्रों से बाह्य जगत को देखा जाता है, जबकि आत्मा चक्षुओं के द्वारा इस नश्वर जगत से परे होकर परमात्मा का साक्षात्कार किया जाता है। इसका अर्थ यही है कि शरीर सपना से जागना ही जागृति नहीं है। तो प्रश्न उठता है कि हम जागे तो कैसे? महामती जी अपने वाणी के द्वारा कहते हैं कि एजो कही जागन सखीरे जाग चलो, बचन निके विचारियो जो कई सुहागिन, जाग चलो पीयूषो मिलो सुख अखंड आनंद अतिगन। महामती जी कहते हैं कि प्राणदास सुंदर साथ जी, यह जागनी का ब्रह्मांड है, इसमें हम सबको जागना है <clears throat> और जिनके अंदर परमधाम का अंकुर है उन्हें इस श्रीमुख वाणी के वचनों पर गंभीरतापूर्वक चिंतन मनन करना पड़ेगा। और जब हम अपने प्रियतम से मिलेंगे तो हमें अखंड और अनंत सुख का अनुभूति हो पाएगी। वस्तुतः धनी का धनी के स्वरूप का दिल में विराजमान हो जाना ही जागनी है।
इस चौपाई में जाग चलो पीयू सो मिलो का यह भाव है कि हम जैन हम जैन दृष्टि से जागृत होकर प्रेम पूर्वक अपने स्वरूप को हृदय में बसाना। यहाँ जागृति का संबंध ज्ञान में प्रकाश धारण करने से है कि मुझे संसार के लौकिक सुखों का मोह को त्याग करके अपने प्रियतम के प्रेम में स्वयं को डुबा देना चाहिए। यहाँ महामती जी चिंतन मनन के बात करते हैं। अब ही जो से लीजिए एक वचन जागृत तो तब ही जाग के बैठिए उड़ जाए सुपन सूरत। अर्थात महामती जी कह रहे हैं कि हे साथ जी, अगर आप इस समय श्रीमुख वाणी के जागृत वचनों में से एक वचन को भी अपने आचरण में उतार ले तो आपके सुरता इस सपनों में जगत से परे होकर परमधाम में विचरण करने लगेगी तथा आप यथार्थ रूप से जागृत हो जाएंगे। ये वचन ऐसे जागृत जगावत तत्खिन जो न लीजिए सिर अपना तो कहाँ करे वचन। श्री महामती जी कह रहे हैं कि अगर हम यदि इस ब्रह्मवाणी के जागृत वचनों को हम अपने हृदय से आत्मसात करते हैं तो यह हमें तुरंत जागृत करने का ताकत रखता है। अगर हम इसको एक वचनों को भी हम आत्मसात करते नहीं, एक वचनों को भी इस एक वचनों पर भी नहीं चलते तो कहाँ करे वचन, भला इस वचन क्या कर सकता है। यहाँ पर वचनों का दोष नहीं है, जबकि हमारा दोष है। जो ज्ञान स्वयं अक्षरातीत के आवेश द्वारा अवतरित हुआ है उसे हम आचरण में नहीं ला पा रहे। अगर हम आचरण में नहीं ला पा रहे तो दुर्भाग्य है कि हमारा शुद्ध प्रेम शुद्ध प्रेम रूप की सागर में पहुंचकर भी हम प्यासे मृत्यु के प्राप्त हो जाएंगे। इसलिए सभी सुंदर साथ जी को मेरा विनती है कि जो ज्ञान हमें, जो ब्रह्मवाणी का ज्ञान हमें मिल रहा है उसे हमें हृदय से आत्मसात करना है और स्वयं का भी जाग जागनी करना है और दूसरे को भी जगाना है। प्रणाम जी।